तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का CAREER DEFINER यूट्यूब चैनल पे और आज के इस धमाकेदार सेशन में हम लोग शुरुआत करने वाले हैं अप्रोक्सीमेशन के कुछ बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन जो कि आपको फ्रीक्वेंटली एग्जामिनेशन में देखने के लिए मिल सकते हैं। 50 क्वेश्चन मैंने आज के इस सेशन पे आपके लिए डिजाइन किया है जहां पे हम टाइमर के साथ परफॉर्म करेंगे। सवाल दिखने में काफी कॉम्प्लिकेटेड लगेंगे बट एक बार आप उसके अंदर अटैक करके घुस जाएं तो सवाल बहुत ही आराम से पिघल जाएगा और आराम से आप सभी के सामने आपका आंसर रहेगा। तो टाइमर के साथ परफॉर्म करना है। सभी से रिक्वेस्ट है कि हो सके तो एक बार सेशन को लाइक और शेयर जरूर से कर दें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक ये सेशन पहुंच पाए। A very good morning to everyone. जितने लोग सेशन को ज्वाइन कर रहे हैं सभी का हार्दिक स्वागत है आज के सेशन पे। उम्मीद कर रहा हूं कि आप सभी लोग बहुत ही जबरदस्त होंगे और आपकी तैयारी तो और जबरदस्त चल रही होगी। तो एक बार बस कंफर्म कर दीजिए कि everything is audible, visible perfectly and make sure कि आप सभी ने एक बार सेशन को शेयर जरूर से कर दिया। बिल्कुल मेरे ख्याल से सब कुछ परफेक्ट है। A very good morning to everyone जितने लोग सेशन को ज्वाइन कर रहे हैं। चलो all okay, clear, everything is perfect. एक छोटा सा अपडेट आप लोगों के लिए है, ये लास्ट टाइम दे रहे हैं क्योंकि ये स्कॉलरशिप टेस्ट जो है ये आपका कल होने वाला है। क्योंकि आज अगर मैं बात करूं तो today is twenty sixth of Feb and tomorrow twenty seventh of Feb पे ये स्कॉलरशिप टेस्ट आपका होने वाला है। स्कॉलरशिप टेस्ट पे आप जरूर से पार्ट लीजिए। इसका लिंक मैं आपके लिए डिस्क्रिप्शन पे भी लगा दूंगा और साथ ही साथ जो पिन्ड कमेंट है वहां पे भी सेशन के बाद आपको मिल जाएगा। वहां से जाके आप इसको एनरोल जरूर से कर लीजिएगा। और एनरोलमेंट यहाँ पे कंप्लीट फ्री होता है तो आप इस टेस्ट को जरूर से दीजिएगा। और एनरोलमेंट का अगर आपको कोई कोड मांगे, you can use this code C D live ताकि आप इस टेस्ट को फ्रीली अपीयर कर सकें। इस टेस्ट में आप अपने प्रिपरेशन को भी टेस्ट कर सकते हैं और साथ ही साथ आपके मोटिवेशन के लिए कई सारे ढेरों इनाम भी रखा गया है। जैसे कि अगर मैं बात करूं रैंक 1 को लैपटॉप, 2 से 6 तक स्मार्टफोन और 7 से 16 तक ईयरबड और 400 आपके टॉपर्स रैंकर्स, टॉप रैंकर्स को मिलेगा अनअकैडमी की तरफ से scholarship. And apart from this 300 lucky winners को आपको 1000 रुपीज के गिफ्ट वाउचर से नवाजित किया जाएगा। तो आप सभी को रिक्वेस्ट है कि ये टेस्ट को जरूर से एनरोल करें और कल दें। और अगर इस टेस्ट के प्रिपरेशन की बात करें कैसा लेवल क्या रहता है, तो लेवल देखने के लिए आज रात के 9 पीएम पे जो मैं हमेशा अनअकैडमी स्पेशल पे फ्री क्लास लेता हूं वहां पे जरूर से जुड़िएगा। कल हमने REASONING का एक पेपर सॉल्व किया था, काफी जबरदस्त लेवल था, आप लोगों अगर होंगे तो। आज उसी तरह का एक Quant का पेपर हम डिस्कस करेंगे, जैसे कि कल के पेपर के लिए हम तैयार हो सकें। वहां पे आपको पता है कि 20 मिनट्स में पहले आपको देता हूं पूरा पेपर को सॉल्व करने के लिए, हर एक सवाल में सेक्शनल क्वेश्चन के लिए सेक्शनल टाइमिंग्स है, पोल होगा, आप अपने रैंकिंग देख सकते हैं, फाइनल स्कोर देख सकते हैं। तो 20 मिनट्स का ये Quant का टेस्ट जरूर से दीजिएगा जहां पे आप 35 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करेंगे। तो ये आज के 9 पीएम पे सभी लोग आ जाइएगा, ठीक है। और apart from this ask a doubt feature का जरूर से इस्तेमाल कीजिएगा। जो भी आपके प्रिपरेशन के टाइम पे डाउट्स आ रहे हैं स्क्रीनशॉट लेके शेयर कर दीजिएगा, उसका इंस्टेंट सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा। अपार्ट फ्रॉम this जितने भी कोर्सेज मेरे चल रहे हैं उन सबको आप सभी से रिक्वेस्ट है कि एनरोल जरूर से कर लीजिएगा। एनरोलमेंट के लिए आपको करना कुछ नहीं होगा, बस मेरा प्रोफाइल को विजिट करना होगा, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में नीचे मिल जाएगा। वहां पे आप सभी लोगों को रिक्वेस्ट है फॉलो जरूर से कर लीजिएगा, क्योंकि वहां पे डेली मैं 9 पीएम के क्लासेस लेता रहता हूं और वो क्लास आप अगर मिस नहीं करना चाहते, टाइम टू टाइम नोटिफाइड रहना चाहते हैं तो वो फॉलो कर लीजिएगा, सब कुछ आपको मिल जाएगा। अपार्ट फ्रॉम दिस अगर आप प्लस पे ऑलरेडी हैं तो ये सारे के सारे प्लस कोर्सेज को एनरोल जरूर से कर लीजिएगा। अगर आप मुझसे पूछें कि क्या-क्या क्लासेस चल रहे हैं, एक क्लास आपका धमाकेदार तरीके से सेकंड मार्च से स्टार्ट होगा। सेकंड मार्च से जो आपका बैच स्टार्ट होगा वहां पे मैं पूरा कैसलेट बेसिक से लेकर एडवांस तक करवाऊंगा, चाहे नॉर्मल कैसलेट हो, level low, easy, moderate, high, सब कुछ। उसके बाद हम बात करें वेन डायग्राम, उसके भी easy, moderate, high, topic wise यानी कि Arithmetic टॉपिक के बेस पे, पार्टनरशिप के बेस्ड हो, सिंपल कंपाउंड इंटरेस्ट के बेस्ड हो, प्रॉफिट लॉस के बेस्ड हो, टाइम एंड वर्क के बेस्ड हो, वैसे कैसलेट आपको easy, moderate, high. And apart from this जो आपके ग्राफ के ऊपर और कैसलेट पैराग्राफ मिल के आते हैं मिक्स्ड फॉर्म में, उसके इजी, मॉडरेट, हाई, ये सब कुछ हम करेंगे सेकंड ऑफ मार्च से। और इस क्लास का टाइमिंग जो रहेगा वो आपका दोपहर 12 बजे का रहेगा। अपार्ट फ्रॉम दिस एक और कोर्स आपका अभी चल रहा है Arithmetic के लिए जो कि सेवन पीएम पे चलता है आपका डेली बेसिस पे, मंडे से लेकर फ्राइडे तक। यहाँ पे हमने टाइम स्पीड डिस्टेंस की शुरुआत की है। और एक अपना कोर्स जो है ये आपका RBI assistant के मेंस को टारगेट करते हुए रहा है। ये आपका 4 पीएम पे होता है, जहां पे हम मेंस लेवल Arithmetic और मेंस लेवल डेटा इंटरप्रिटेशन देखते हैं। कंफ्यूज मत होइएगा, ये रेगुलेटरी बॉडीज के अंडर ये कोर्स अलग से होता है और ये दोनों कोर्सेज जो होते हैं वो आपका बैंक कैटेगरी के अंदर होता है। तो अगर आप बैंक का सब्सक्रिप्शन लिए हुए हैं, you can access this two courses, and अगर आपने रेगुलेटरी का कोर्स मतलब लिया हुआ है subscription, you can access this course too. और अगर आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो अगर आपको कोई भी मॉनिटरी डिस्काउंट की रिक्वायरमेंट है तो जब भी आपको रेफरल कोड मांगे, you can go for this code, remember the code C D live. आप ये कोड लगाने से आपको जो भी उस टाइम का मैक्सिमम डिस्काउंट होगा वो मिल जाएगा। अपार्ट फ्रॉम दिस आप अपने क्रेडिट्स को भी रिडीम कर दीजिए ताकि मैक्सिमम जितना पॉसिबल डिस्काउंट आपको मिलना चाहिए वो मिल जाए। तो उम्मीद करता हूं सब कुछ रेडी है, आपने अपना पेन और पेपर उठा लिया है। एक करके एक मैं सवाल आपके सामने डिस्प्ले करूंगा और फिर उसका डिटेल एक्सप्लेनेशन दूंगा। जब आपका सबसे पहला आंसर आएगा उसी टाइम को मैं मार्क कर दूंगा कि वो टॉपर टाइम है, वो आइडियल टाइम है। और वो टाइम जो होगा वो हमारे बीच में एक 3-4 सेकंड का लैग रहेगा, जिससे कि आपको पता चल सके कि आपके सामने वाले बंदे जो कंपिटिटर्स हैं उन्होंने कितने टाइम में किया हुआ है। तो इसीलिए मैंने टाइमर भी आज के सेशन पे लगा दिया हुआ है, ठीक है। तो a very good morning to everyone. जितने लोग सेशन को हैं आप सभी से रिक्वेस्ट है कि हो सके तो एक बार जल्दी से सेशन को लाइक और शेयर जरूर से कर दें, यही आप सभी से रिक्वेस्ट है और कुछ भी नहीं। फिर हम चलते हैं अपने सेशन को स्टार्ट करते हैं। बिल्कुल कंटिन्यू करेंगे Gopinath Das ji. Sir probability, permutation and combination का एक कंप्लीट, अच्छा ठीक है। Very good morning, very good morning, very good morning, very good morning, very good morning. Okay, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला सवाल आप लोगों के ऊपर ये रहा, टाइमर भी चालू हो चुका है, तो जल्दी से करके दीजिए आंसर। अरे सत्यप्रिय सिंह जी, जय जगन्नाथ। जगन्नाथ जी का नाम लेके तो शुरू कीजिए जल्दी से। आज के लेवल थोड़े कल से बेटर रहेंगे क्योंकि कल बहुत ही ज्यादा लो लेवल हो गया था, तो सीखने के लिए मजा नहीं आ रहा होगा।
अक्षिता सिंह 112, फिर आकाश चंदा B, B A A A, बहुत लोग ए बी में बहुत लोग हैं, 112 और एक सौ सत्तावन। और टाइम इसका आइडियली हम माने तो 30 सेकंड्स में आप लोगों ने इसका आंसर दिया है। देखते हैं क्या है इस सवाल का सही जवाब। सबसे पहले तो ये अपने जगह रहा टिका हुआ 272 प्लस यहाँ पे अगर मैं आपसे कहूं तो ये आपका कुछ नहीं, ये 97 है माइनस ये 15 है और ये 8 है। 15 इंटू आठ कितना होता है 120। 97 से जब आप 120 माइनस करोगे तो आपके पास माइनस का 23 आएगा। ये चीज गड़बड़ मत करना। ये माइनस का क्वेश्चन मार्क है, ये आरएचएस में जाएगा तो क्वेश्चन मार्क बन जाएगा और आरएचएस से ये 137 जो है वो माइनस होके इधर चला आएगा, माइनस का 137। अब आपकी मर्जी आप क्या करते हो, जैसे कि दोनों माइनस चीजों को जोड़ के एक ही बार में आप 272 से घटा सकते हो या फिर आपका कॉल है। अगर मैं इन दोनों को जोड़ूं तो फायदा है। हम कल ही सीखे थे कि हमारे पास 3 और 7 जब जुड़ जाएंगे तो 0, जितने यूनिट डिजिट आपके परफेक्ट बन जाएंगे ना उतना आपके कैलकुलेशन के लिए फ्यूचर में बेहतर है। तो अगर 137 और 23 को मैं जोड़ दूं तो 130 20 जुड़ा 150, 7 3 जुड़ा 10, 160 ये माइनस में आएगा आपके यहाँ। और जब आप 272 से 160 को माइनस करोगे तो क्लियरली 72 से जब 60 जाएगा, 72 से 60 जाएगा तो 12 रहेगा और 2 से 1 जाएगा तो वो 1 रहेगा। तो 112 इस सवाल का बिल्कुल सही उत्तर है। तो परफेक्ट अप्रोच के साथ इस सवाल का आइडियल टाइम 30 सेकंड्स हम मान के चलते हैं, क्योंकि टाइम लैग मुझे 3-4 सेकंड बाद ही आपका कमेंट्स दिखाएगा तो उससे माइनस चार हम कर ही लेंगे। ठीक है, तो 112 जितने लोगों ने कहा है, हैट्स ऑफ, कीप it up, गजब, जबरदस्त। नेक्स्ट सवाल, very good morning everyone. 78 Simran Saxena ji बोल रहे हैं, तो 35 सेकंड्स यहाँ पे सभी लोग 78, मतलब आइडियल टाइम देखो एक बार 78 आए उसके बाद लगातार, मतलब आपको भी पता चलना चाहिए कि उतने टाइम में सब लोग बनाते हैं एक यूजुअल टाइम, ये आपको पता होना चाहिए, इसीलिए ये सेशंस के बेनिफिट्स आपको मिलने चाहिए। यहाँ पे ये लगभग 40% है और बच्चा बच्चा जानता है 40% का मतलब टू बाई फाइव होता है, क्योंकि 20% वन बाई फाइव होता है। ऑफ के साथ यहाँ पे इन दोनों को गलती से भी मल्टीप्लाई करने की जरूरत ना कीजिए क्योंकि वो ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा। अगर आपको पता हो तो टू बाई फाइव यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन में है, ये भी मल्टीप्लीकेशन, तो इस डिनोमिनेटर से कुछ कैंसिल किया जा सकता है। 12.88 को मैं 13 लिख सकता हूं और 24.88 को मैं 25 लिख सकता हूं। इससे फायदा क्या मिला, ये 25 को जब 5 टाइम्स कैंसिल हुआ ना, 5 इंटू टू टेन हो गया और 10 में जब 13 मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये पूरा का पूरा वैल्यू 130 सिंपल है। जितना आपको कॉम्प्लिकेटेड लग रहा था उतना कभी नहीं था। माइनस में यहाँ पे अगर मैं देखूं तो ये आपके पास है और यहाँ पे डिवाइडेड बाय 143 है। विजन अगर आप अपना क्लियर करोगे तो 100 से 500 पांच गुना लगेगा, लेकिन ये 43 है तो चार गुना लग रहा है, और यहाँ पे यूनिट डिजिट भी तीन का चार गुना करने से 12 का दो आता है, तो परफेक्टली ब्लाइंड गेस के साथ आप इसको चार में कैंसिल कर सकते हो। लेकिन अगर कोई डाउट है तो आप अपना कैलकुलेशन कैसे कर सकते हो, 140 का फोर टाइम्स कितना होता है, 14 का फोर टाइम्स 56 में एक जीरो फाइव सिक्सटी, थ्री का फोर टाइम्स कितना होता है 12, 560 और 12 572, मतलब ये क्लियरली वैल्यू कैंसिल होके चार बार चला जाएगा। तो यहाँ पे माइनस का चार रहा, लेकिन माइनस मत कर दीजिएगा क्योंकि चार एसोसिएट किसके साथ है, 12.67, ये 12.5 के बैरियर को क्रॉस कर चुका है, तो ये क्या आपका 13 बन चुका है, बिल्कुल 13 बन चुका है। तो 13 इंटू फोर यहाँ पे ये कितना हो गया 52, 130 से अगर मैं 50 माइनस करूंगा तो मेरे पास 80 रहना चाहिए था, लेकिन और 2 जाते ही मेरे पास 80 से 2 जाके 78 बचेगा। तो ऑप्शन नंबर बी इस सवाल का बिल्कुल सही उत्तर है। जल्दी से कीजिए ताकि आप अपने आइडियल टाइम को भी चेक कर सकें। छोटा सवाल है, उड़ाओ जल्दी से। 23 सिमरन सक्सेना अगर सही है तो बहुत जल्दी है, आपका स्पीड जबरदस्त है, बहुत बढ़िया यार। टाइमर मैंने बंद कर दिया क्योंकि आइडियल टाइम मिल चुका है। 23 सभी लोगों के 30, 23, 50 भी आ रहा है, सब कुछ आ रहा है यहाँ पे। तो ये सवाल में मैक्सिमम लेकिन 23 आ रहे हैं। सबसे पहले 33.33% को जितने लोग राउंड ऑफ करके 33 कर देंगे उनकी जिंदगी वहीं पे तबाह होगी। कैसे? यहाँ पे 33.33% को 1/3 लेना है। अप्रोक्सीमेशन में बेसिक परसेंटेज के वैल्यू कभी अप्रोक्सीमेट कंडीशन पे नहीं एक्सेप्ट किए जाते। ये वन थर्ड जो है ये आपका किसका वन थर्ड है, 120 का वन थर्ड, और ये कितना आ गया मेरे पास 40। अगर आपको ध्यान हो तो ये माइनस का क्वेश्चन मार्क इधर आएगा और ये प्लस बनेगा और ये 40 जो है ये इधर जाएगा, आरएचएस को जाएगा, तो 40 इधर आके माइनस होगा, लेकिन किससे माइनस होगा बस वही देखना है। ये 29.98% है, क्या मैं इसको 30% कह सकूं? और 30% का हमेशा ये मतलब मत निकालना 3/10। यहां पे अगर ये वैल्यू आपको दिख रहा है 210 तो हर बार अलग अलग कैलकुलेशन के साथ जाना। जब आप अलग अलग कैलकुलेशन के साथ जा रहे हो, मेरा मतलब यह है कि 210 का 10% कितना होता है, 210 का 10% होता है 21, तो 30% उसका कितना होगा 21 इंटू थ्री सिक्सटी थ्री, मतलब आरएचएस में बैठा हुआ होता है 63, माइनस एक्स आ गया उधर एक्स, और एलएचएस का 40 इधर गया माइनस, तो 63 से 40 माइनस होने के बाद 23 क्वेश्चन मार्क का करेक्ट आंसर यहां पे आपके सामने आ चुका है। तो ऑप्शन नंबर सी जितने लोग बोल रहे हैं हैट्स ऑफ कीप इट अप गजब, चलिए आप लोगों की तैयारी। नेक्स्ट सवाल, बहुत बढ़िया।
डी अंशिका शिवारे जी बोल रहे हैं डी, डी यानी कि 793। सभी लोग सिमरन सक्सेना, दीपेश, आकाश, फिनोमिनल, शुभम, ममता, कमलेश, सभी लोग, शुभम, पुलकित, आर्यन, ओम प्रकाश, पूजा, क्षितिज, सभी लोग 793 के साथ जा रहे हैं। तो देखते हैं क्या है इस 793 का राज। आपको थोड़ा विजन वाइड करना है और इस परसेंटेज को 200 के दो जीरो से काटना है। इतना विजन वाइड है? अगर है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं है तो आपको लिखना पड़ेगा क्या, 28% लिखना पड़ेगा, ऑफ यहाँ पे लिखना होगा, मल्टीप्लीकेशन का चेन लंबा खींचा गया है, इनटू इसको राउंड ऑफ करके आपको 200 लिखना होगा, लेकिन आपको परसेंट के साथ दो जीरो कैंसिल होते ही ये चीज कुछ इस तरह दिखा, 28 और ये 12 इंटू टू ट्वेंटी फोर। अब देखो 28 और 24 के बीच में गैप कितने का है, 4। जब भी नंबर्स के बीच में इवन का गैप, और वो भी छोटे इवन में होंगे, तो आप उसको क्या कर सकते हो, जो गैप है 4 उसका हाफ कर दो। उसका हाफ कितना होता है, 2। अब 2 गैप आने के बाद, मतलब हाफ करने के बाद आप इसको क्या कर सकते हो ना, 28 से 2 कम या फिर 24 से 2 ज्यादा में एक्सप्रेस कर सकते हो। मतलब इसको कर सकते हो आप 26 प्लस 2 और इसको कर सकते हो आप 26 माइनस 2। आपकी मर्जी, आप कैसा कैलकुलेशन ले रहे हो, मुझे उससे कोई मतलब नहीं। A plus B, A minus B में फॉर्म में कन्वर्ट होते, इतना अगर लिखना है उससे अच्छा मल्टीप्लाई कर दो, लिखना नहीं है दिमाग में। A square minus B square, A का स्क्वायर 26 का स्क्वायर कितना हो गया सर, 26 का स्क्वायर हो गया 676, माइनस 2 का स्क्वायर यानी कि 4 कितना हो गया, 676 माइनस 4 672। ये खूबसूरत वैल्यू आ गया। अब इसमें ऐड कितना होगा, ये 11 टू दी पावर 2 यानी कि 11 का स्क्वायर 121, 72 में 21 ऐड होगा तो ये वैल्यू 93 बन जाएगा, 6 में 1 ऐड होगा तो ये 7 बन जाएगा, 793 इस सवाल का बिल्कुल सही उत्तर बन जाएगा। तो बस आपको विजन यहां पे वाइड रखना था कि कैलकुलेशन हैक्स क्या लगाया जा सकता है और इससे अलावा कुछ भी नहीं। नेक्स्ट सवाल, वेरी गुड फिनोमिनल हनी, बहुत जबरदस्त। अरे गॉड ब्लेस यू जय श्री तिलांग। आशु महंत जी स्वागत है आपका आज के इस धमाकेदार सेशन में। अक्षिता सिंह जी सी बोल रहे हैं तो 20 सेकंड में सभी लोग आ रहे हैं, 6 6 6 6 6 6। करना कुछ भी नहीं है। देखो बहुत से लोगों को लगेगा 75% कर दे, लेकिन 75% करना वेस्ट है। क्यों? परसेंट के साथ आप जब डबल जीरो कैंसिल करोगे 600% का ओरिजिनल मीनिंग निकल के आ जाएगा। 600% का ओरिजिनल मीनिंग क्या होता है, 6 गुना। तो आपको 75 का 6 गुना करना है। अब 75 का 6 गुना आप करते हो या नहीं आपके ऊपर डिपेंड करता है। सर क्यों, क्यों नहीं करें? क्योंकि आगे और भी डिवीजन का चेन खींचा गया। तो 6 गुना 75 का और उसको डिवाइड करना है किसके साथ, 45 के साथ। 15 में काटोगे 5 बार, 15 में काटोगे 3 बार, 3 में काटोगे 2 बार, 5 दूनी कितना हो गया आपके पास 10। काम खत्म।
और जब ये आपके पास 10 हो चुका है तो अब मैं कह सकता हूं कि ये वाला जो माइनस वाला टर्म है वो एलएचएस पे आके प्लस हो जाएगा। अब ये देखो 676 का रूट ओवर, कुछ ही समय पहले हमने 676 निकाला था 26 के स्क्वायर से, तो ये 26 आ जाएगा, तो ये वैल्यू जब ऐड हो जाएगा तो यहाँ पे 26 बन जाएगा। 10 प्लस 26 36 जो है वो क्वेश्चन मार्क नहीं बल्कि वो क्वेश्चन मार्क का टू द पावर 1.99 यानी कि स्क्वायर के बराबर है। तो क्वेश्चन मार्क कितना होगा, किसका स्क्वायर 36 होता है, 6 का स्क्वायर 36 होता है। तो option number E is the absolutely correct answer for this question. तो कुछ भी नहीं था, बस संतुलन रखते, बिना मल्टीप्लाई किए थोड़ा पेशेंस रखते, डिवाइड को लाते, कैंसिल आउट कर देते, तो छोटे छोटे नंबर्स में डील करके 6 तक आप पहुंच जाते। नेक्स्ट सवाल, I just watch who answers first every time, ये भी सही है। नमस्कार, लव फ्रॉम कटक। चलो 23, इसका भी बाप रे क्या स्पीड है आप लोगों का, जबरदस्त। जो छोटे हैं इसीलिए। सर यहाँ पे 13 है, यहाँ पे 11 है, 13 इंटू 11 आपको ये बताया गया है कि जब भी दो नंबर के बीच में सिर्फ एक ही नंबर बैठा रहता है, कंसेक्यूटिव ऑड या कंसेक्यूटिव इवन, कल ही पढ़े थे, तो उनके बीच का जो नंबर होगा 12, उसके स्क्वायर से एक कम होगा ये वाला प्रोडक्ट। तो 12 का स्क्वायर 144 से एक कम, ये 143 होगा, नहीं तो 13 इंटू 11 आपको पता भी होना चाहिए, 110, 33, 143। यहां पे आपके पास 12 और ये है 10। अरे यार इससे इजी और कुछ हो सकता है? 12 और 10 अगर मैं कहूं तो ये कितना होता है 120। अब बीच में माइनस का साइन, तो 143 से 120 जब मैं माइनस करूंगा तो मेरे पास बचेगा कितना 23। बस स्पीड बढ़ाओ यार और कुछ भी नहीं। 17-15 सेकंड में बच्चे आंसर कर रहे हैं, वही चीज को ध्यान में रखो। God bless you Chiranjeev Malik ji. 64 Anshika ji का, फिर से आकाश जी का आंसर आया है इस बार, सॉरी आकाश जी, आशु जी, फिनोमिनल, अक्षिता सिंह, सभी लोग 64 बोल रहे हैं। देखते हैं 64। अब देखो सर, मैंने कहा हाँ बताओ सर, आपने सिखाया था, मैंने कहा मैंने क्या सिखाया कि सर परसेंटेज अगर तीनों में है तो तीनों को कैंसिल कर दो, यहां पे आपका लॉस हो जाएगा। बोलो हाँ या ना। यहां पे बड़े बड़े हो जाएंगे मल्टीप्लीकेशन, जबकि 50% मतलब आधा होता है, तो आप अपना दिमाग का भी यूज करो, मेरे कहे हुए बातों पे मत जाओ। 50% यानी कि आधा निकालना है 250 का, 250 का आधा कितना होता है 125, डन, माइनस साढ़े बारह परसेंट जो जानबूझ के दिया है ताकि आप उसका वन बाई एट निकाले, किसका 360 का, ये कितना आ गया आठ चौके बत्तीस चालीस, ये वाला हो गया आपके पास 45। अगर 125 से मैं 45 माइनस करूंगा तो ये 80 के बराबर आ गया, और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो ये x परसेंट यानी कि x by hundred of one hundred and twenty five आ गया। बस काम खत्म, क्योंकि इसको मैं 125 लिख सकता हूँ। 25 में कैंसिल करूँगा चार बार, 25 में कैंसिल करूँगा पाँच बार, पाँच में कैंसिल करूँगा 16 बार, और ये चार जब जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा सोलह चौके चौसठ, एक्स का वैल्यू आपके पास कितना आ गया 64। क्या यही आप लोगों को मिला है? तो option number B 64 is the absolutely correct answer for this question. तो मेरे बातों पे मत जाइएगा कि हर जगह से परसेंटेज कैंसिल करेंगे। यहाँ पे खूबसूरत खूबसूरत चीजें हैं कि 50% आधा होता है, 12.5% वन बाई एट होता है, तो इसका इस्तेमाल करना होता है आपको, ठीक है। नेक्स्ट सवाल जल्दी, कुछ बढ़िया तो दिख रहा है, पता नहीं आगे का। अरे नहीं यार ऐसा नहीं है, गड़बड़ हो गया होगा कुछ शायद। सिक्स, अक्षिता सिंह, जीशन खान, देवेश, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, आकाश, शुभम, सभी लोग। तो थर्टी सेकंड्स के अंदर आप लोग ये बना रहे हैं तो मतलब बहुत जबरदस्त है, क्योंकि ये थोड़ा गंदा तो दिख भी रहा है। देखो सबसे पहले तो इसमें कोई छेड़खानी करना नहीं है अपन को, ये आप अपन रफ शीट पे रखे रहना। अब देखो ये जो चीज जो है ये आरएचएस पे लेके प्लस होगा, तो इसको एलएचएस पे रखना नहीं है। अप्रोच सीखो, रफ शीट में क्या उतारना है। आपके दिमाग में आ रहा है ये वन थर्ड है, हाँ सर वन थर्ड जो है वो किसका है, वो 18 के स्क्वायर का है। अब देखो आप 18 का स्क्वायर जानते हो, उसमें कोई बड़ी बहादुरी वाली बात नहीं है, 324 सबको पता है, लेकिन 324 के बाद उसका फिर बटे में 3 करना मुनासिब नहीं है। तो आप एक काम करना, 18 का स्क्वायर 18 इंटू अट्ठारह रख के वन बाई थ्री इसका जब आप करोगे तो 18 इंटू सिक्स एक सौ आठ मिल जाएगा। और वैसे अगर जाते तो 18 का स्क्वायर 324 का एक तिहाई जब करते तो 300 का एक तिहाई 100, 24 का एक तिहाई 8, 108 वैसे भी मिल जाता। अब ये 108 ऐड हो गया है आरएचएस में जाके किसके साथ, ये हो गया 36 और ये हो गया 7। अब 36 इंटू सिक्स होता तो कितना बढ़िया नहीं होता, कैसे 216 बन जाता, लेकिन यहाँ पे 36 इंटू सेवन है, या तो आपको अगर 216 का वैल्यू पता है तो और 36 इसमें ऐड कर सकते हो, नहीं तो आप 36 इंटू सेवन वैदिक मैथ्स के हिसाब से जा सकते हो। कैसे, 30 इंटू सेवन आपका कितना आ गया 210, 7 इंटू सिक्स फोर्टी टू, two ten forty two, two hundred and fifty two का जिक्र किया जा रहा है। 108 जब 252 में ऐड होगा तो ये बन जाएगा 360, लेकिन 360 क्वेश्चन मार्क के स्क्वायर के साथ 10 मल्टीप्लीकेशन का वैल्यू है, तो जीरो गया जीरो के साथ, तो क्वेश्चन मार्क का स्क्वायर अगर 36 है तो क्वेश्चन मार्क कितना आ गया, इसका रूट ओवर 6 आ गया। किस नंबर का स्क्वायर 36 होता है, 6। तो ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का बिल्कुल सही उत्तर है। लेकिन मैंने अभी तक जो चीज फील किया है, ऑप्शन इतने भी कुछ भयंकर नहीं है, ऑप्शन बहुत ही जनरल जनरल चल रहे हैं आपके, मतलब पता चल जाएगा थोड़े देर के बाद। हाँ यहाँ पे कुछ क्लोज है, ये अच्छा है, लेकिन बहुत वाइडली वेरी करना ऑप्शन को भी शोभा नहीं देता यार, ठीक है।
देवेश कुमार का सबसे पहले आंसर आ रहा है चार, फिर इंस्टेंटली तनिषा, आशु, जीसन सभी लोगों के आ रहे हैं, एस दीप्ति, अक्षिता सिंह, बहुत जबरदस्त। देखो सबसे पहले यहां पे क्या करना है, बत्तीस परसेंट ऑफ दो सौ पचास। कुछ मन में लड्डू फूटा क्या? बत्तीस परसेंट दो सौ पचास का नहीं करेंगे हम, दो सौ पचास परसेंट बत्तीस का करेंगे। ये चीज हम कल भी सीखे थे, आज और बार रिवाइज हो रहा है। और दो सौ पचास परसेंट किसी चीज का करना है मतलब ढाई गुना करना है, टू पॉइंट फाइव टाइम्स। ढाई गुना करने के लिए पहले दुगना और एक बार आधा। थर्टी टू का दुगना कितना होता है सिक्सटी फोर, और एक बार थर्टी टू का हाफ कितना होता है सिक्सटीन, सिक्सटी फोर सिक्सटीन एटी आप वर्बली पहुंच सकते हो। प्लस यहां पे अगर मैं देखूं ये आठ और ये पांच, आठ पंजे कितना होता है, ये होता है चालीस, और ये दोनों जब जुड़ गए ये आपस में कितना बना एक सौ बीस, और इसमें से माइनस किया जाएगा यहां पे सिक्सटीन एक्स को, जिसके चलते वैल्यू आपका कितना आ जाएगा, वैल्यू आपका आ जाएगा फिफ्टी सिक्स। तो आपको डरना नहीं है, आप इस फिफ्टी सिक्स को इधर लेके वन ट्वेंटी से माइनस कर सकते हो। वन ट्वेंटी से अगर फिफ्टी जाता तो सेवेंटी बचता, और सिक्स गया तो सिक्सटी फोर बच जाएगा, और ये सिक्सटीन एक्स इधर जाके प्लस बन जाएगा, और सिक्सटीन जब इस सिक्सटी फोर को कैंसिल करेगा तो चार बार जाएगा, तो x का वैल्यू क्लियरली कितना आ जाएगा चार, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इस सवाल का बिल्कुल सही जवाब है। तो करना कुछ भी नहीं था, बस पेशेंस रखना था। एक चीज यहां पे ध्यान देना कि जब भी ढाई सौ, तीन सौ पचास, चार सौ पचास ऐसे नंबर आते हैं ना, तो वहां पे बेहतर तरीका क्या होता है, ढाई गुना करना, साढ़े तीन गुना, साढ़े चार गुना, ये आपके माइंड को इंस्टेंट हिट करना चाहिए। नेक्स्ट सवाल आपके सामने, बहुत ही छोटा सा सवाल है। I was wrong, forty four, अच्छा कोई नहीं, two fifty Akshita Singh again, very good यार, स्पीड बहुत बढ़िया। ममता पानदी, सिमरन सक्सेना, तनिषा, सौम्या, क्षितिज, देवेश, सभी लोगों के ई दो सौ पचास आ रहे हैं। This is twenty five and twenty five square, twenty five का स्क्वायर कितना होता है six twenty five, okay minus this is eighteen seventy five percent of twenty. Wow, आपको एक चीज दिखा क्या सर, मैं eighteen seventy five percent of twenty नहीं निकालूंगा, मैं ट्वेंटी परसेंट ऑफ eighteen seventy five निकालूंगा। और एटीन सेवेंटी फाइव का ट्वेंटी फाइव परसेंट मतलब उसका वन फिफ्थ निकालना है, तो बस एक बार उसको पांच से भाग देना है। फाइव से जब मैंने डिवाइड किया, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, थर्टी सेवन, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, ट्वेंटी फाइव, three seventy five बचा। अब डिफरेंस करने के लिए आप मेरे तरह जोड़ सकते हैं, सेवेंटी फाइव में फिफ्टी ऐड कर दूं तो मैं फोर ट्वेंटी फाइव तक पहुंचू, फोर ट्वेंटी फाइव से टू हंड्रेड ऐड कर दूं तो मैं सिक्स ट्वेंटी फाइव तक पहुंचू, तो दो सौ पचास इनके बीच में गैप है। ऑप्शन नंबर ई इस सवाल का बिल्कुल सही उत्तर है। छोटा सा सवाल है, लेकिन बस आप जल्दी से पकड़ना होता है कि ट्वेंटी परसेंट इसका निकालने से ही बेहतर फायदा आपको मिलेगा। अगला सवाल, बहुत ही छोटे छोटे सवाल है।
ए बोल रहे हैं आशु जी, देवेश जी बोल रहे हैं 60, अक्षिता सिंह 60, ए अंशिका जी, दीपक, सभी लोग बोल रहे हैं 60। देखते हैं, मैंने अभी कुछ ही देर पहले आपका विजन क्लियर किया था कि बेटा 350%, 450%, 550%, इसका फंडा बड़ा सिंपल है यार। 350% का दिमाग में आपका क्या आना चाहिए कि ये साढ़े तीन गुना है, 3.5 टाइम्स किसका, 12 का। अब 12 का 3 टाइम्स कितना होता है, 12 का 3 टाइम्स 36, 12 का हाफ कितना होता है 6, 36, 6, 42। ये वर्बली आपके दिमाग में कुछ ना होके पेपर में आ जाना चाहिए 42। ये जो माइनस में बैठा हुआ है आरएचएस में वो प्लस बन जाएगा, और जब प्लस बनेगा तो वो कितना बनेगा, अब देखो ये साढ़े बारह परसेंट यानी कि वन बाई एट है, किसका, 144। अब 8 18 से कैंसिल होगा तो ही बनेगा, तो ये 18 जो माइनस में बैठा है आरएचएस में वो आके एलएचएस में प्लस बन जाएगा, और 42 में 18 जुड़ते ही 60 आ जाएगा। क्वेश्चन मार्क का एब्सोल्युटली करेक्ट आंसर। तो परफेक्ट अप्रोच यही कहता है कि 350% को ज्यादा सोचना नहीं, साढ़े तीन गुना करना है, 12 का 3 गुना 36, 12 का आधा 6, 36 6 42। इसी स्पीड में इसको अगर आप रख देंगे और इसको 1/8 कर देंगे, 8 का 18 गुना जाएगा तो 18 और 42 जुड़ते ही 60। यही हो गया आपका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट सवाल, मैंने माइनस कर दिया स्पीड के चक्कर में, कोई नहीं। श्रीचंदन जी बोल रहे हैं अलगा अलगा खाइबा धोखेबाज। चलो श्रीचंदन जी का भी स्वागत है इस सेशन में। उम्मीद कर रहा हूँ श्रीचंदन जी आपका भी तैयारी बहुत ही जबरदस्त तरीके से चल रहा होगा, ठीक है। चलो thank you so much for coming live, ठीक है, ऐसे ही आप फ्यूचर में लाइव आते रहिए। तो 15 आंसर आ रहे हैं सभी के। यहाँ पे मैं देख सकता हूँ क्वेश्चन मार्क का स्क्वायर ये साढ़े बारह परसेंट है, किसका, 648 का साढ़े बारह परसेंट। या आरएचएस में जाके प्लस होगा ना तो आप सीधा आरएचएस को लेके चले जाओ, इसको प्लस होगा ना तो आपको करना क्या है, one by eight of six hundred and forty eight निकालना है। 8 से कैंसिल करोगे ये आ गया आपके पास 81। यहाँ पे आरएचएस में और भी चीजें हैं जो प्लस में बैठे हैं। क्या ये 25% कहा जा सकता है? हाँ सर, 25% का मतलब क्या मैं कह सकता हूँ, ये एक चौथाई है किसका, अगर मैं देखूं तो ये 364 का, और अगर इसमें वो मैं कैंसिल करूं तो क्या यहां से 91 आ रहा है? हाँ सर, यहां से 91 आ रहा है, और ऐड होगा और 5% किसका, 1060 का। अब 1060 का अगर मैं 10% पूछूं तो आप मुझे क्या कहोगे, एक जीरो हटा के 106, तो 5% कितना होगा, 106 का हाफ, 106 का हाफ यानी कि कितना होता है 53।
अब जब आप ऐड करने जाओगे तो 80 प्लस 90 170 प्लस 50 220, 3 प्लस 1 4 प्लस 1 5, 220 और 5 225। तो क्वेश्चन मार्क का स्क्वायर अगर 225 के बराबर है तो क्वेश्चन मार्क कितने का बराबर आ गया, किसका स्क्वायर 225 होता है, 15। तो option number B 15 is the absolutely correct answer for this question. तो परफेक्ट अप्रोच के साथ आप इन सवालों को अगर टैकल करेंगे तो जितना बड़ा भी दिखे ना आप आराम से इन सवालों को कर सकते हो। ठीक है, ये एग्जाम रिलेवेंट थोड़ा नहीं है क्योंकि बहुत ज्यादा लंबा चेन खींचा गया है, इतने बड़े बड़े नहीं आते, छोटे, यही छोटे फॉर्म में आएंगे। जल्दी से करो। सर 15 दिन पहले स्टार्ट ही किया था प्रिपरेशन, RBI assistant नोटिफिकेशन आ गया, पॉसिबल है? कोशिश कीजिए, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं आती। जब बात मन में पॉसिबिलिटी की आ जाती है तो सिलोजिज्म भी फेल मार जाता है। तो डेफिनेट कंडीशंस को लेकर चलिए, मेहनत कीजिए, फल जरूर मिलेगा। तनिषा जी बोले 100, क्या इस सवाल का जवाब इतना इजी था कि इतना जल्दी आप लोगों ने 100 आंसर कर दिया? देखते हैं। रूट 529, 529 का स्क्वायर रूट कितना होता है, 23। ओके सर, यहाँ पे ये आपके पास है रूट एक्स, मुझे इसके बारे में पता नहीं, माइनस ये 441 का रूट कितना होता है, 441 का रूट 21 होता है। यहाँ पे आरएचएस में अगर मैं कहूँ 1728 का यहाँ पे क्यूब रूट ये कितने का होता है, 12। क्लियरली मैं देखूं तो 23 से जब 21 माइनस होगा तो यहाँ पे एलएचएस में मेरे पास 2 है, वो आरएचएस को जब जाएगा तो वो 2 माइनस हो जाएगा, 12 से 2 जाएगा तो आरएचएस में 10 रहेगा, और वो किसके बराबर है, वो रूट अंडर के बराबर है। अगर रूट एक्स बराबर 10 है तो क्वेश्चन मार्क का वैल्यू कितना हो जाएगा, स्क्वायर करने से ही वो रूट हटेगा, तो 10 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, 100। तो 10 का स्क्वायर 100, तो ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का बिल्कुल सही उत्तर है। बहुत बढ़िया यार, बस यही स्पीड को मेंटेन करते रहो आप, बहुत जबरदस्त। ऐसे भी बोलने से मुझे खराब लगता है बिकॉज ये मेरे लिए भी डिसीजन था। It's not only for students, to be very honest, this is a simultaneous decision for aspirants as well as me also. ठीक है, सिर्फ अगर आप बोल दोगे आप लोगों के लिए तो ये भगवान मुझे कभी माफ नहीं करेंगे, दोनों के लिए था। ठीक है, ये डिसीजन। ठीक है, चलो तो 144 सभी के आंसर्स आने लगे हैं, देखते हैं क्या है ये सवाल। 33.33% यानी कि मैं कह सकता हूं वन थर्ड, वन थर्ड यानी कि 111। अगर मैं इसको कैंसिल करूंगा तो ये 3 बार, ये 7 बार, 37 आ गया। अब देखो रूट एक्स जो है वो एलएचएस को आएगा तो रूट पॉजिटिव में बन जाएगा और ये 37 आरएचएस में जाएगा तो माइनस होगा। बस देखना है यहाँ पे क्या है 20% और ये किसका 245 का। 20% का मतलब क्या है, 20% का मतलब 1/5 है, किसका 245 का। 5 में अगर मैं कैंसिल करूं, 5 चौके 20 और यहाँ पे ये हो गया 9, तो ये हो गया आपके पास 49। 49 से जब 37 माइनस करोगे तो सेम चीज आपको 12 मिलेगा। 12 जो है वो रूट एक्स का वैल्यू है, तो रूट तो स्क्वायर कर देते ही आपका रूट हट जाएगा, तो 12 का स्क्वायर कितना हो गया 144। तो क्वेश्चन मार्क का वैल्यू ऑप्शन नंबर डी इस सवाल का बिल्कुल सही उत्तर है। चलो, love you sir, God bless you Krishna ji.
बिल्कुल बिल्कुल इतने इजी आएंगे, इससे इजी आएंगे, छोटे नंबर्स आएंगे पक्का। गॉड ब्लेस यू एम एम। बिल्कुल इसका आंसर कितना टाइम लगता है देखते हैं। और आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, जितने लोग सेशन पे जुड़े हुए हैं, अगर सेशन अभी तक मजेदार लग रहा होगा तो एक बार जम के लाइक जरूर से कीजिएगा, यही रिक्वेस्ट है आप सभी से। डी आंसर आ रहा है, देखते हैं क्या डी इस सवाल का सही उत्तर है। थर्टी सेकंड्स में, थर्टी फाइव सेकंड्स में ऑलमोस्ट आ चुका है ओम प्रकाश प्रियदर्शी जी का। बाकी कोई है आंसर? बहुत टाइम लग रहा है क्या? Four sixty nine, three hundred ten, D three hundred ten कहां से आ रहा है? कुछ गड़बड़ कर रहे हो आप लोग शायद, बहुत ही ज्यादा वेरिएबल आंसर्स क्यों आ रहे हैं? सबसे पहले मैंने देखा यहाँ पे मेरे पास कितना है 52 और यहाँ पे मेरे पास कितना है 37, सॉरी 51 और यहाँ पे मेरे पास है 37। 51 इंटू थर्टी सेवन करेंगे, हाँ सर हम करेंगे। 51 इंटू थर्टी सेवन जब मैं करूंगा तो ये वैल्यू कितना आ जाएगा, 37 का 5 टाइम्स कर दो, 37 का 5 टाइम्स कितना होता है 1850, उसमें एक और बार 37 जोड़ दो 1887। क्या ये यही वैल्यू आया है? एक बार मुझे कंफर्म जरूर से करना, बहुत ही गंदा कैलकुलेशन है। माइनस यहाँ पे 1437 है, ये मेरे पास 29 और 33 है। 29 और 33 के बीच में मैं देख सकता हूं 31 एग्जैक्टली बीच में तैनात है। ये चीज आज हमने देखा क्या कि 4 का गैप है तो गैप को हाफ कर दो, 2, तो 29 में 2 जोड़ो या फिर 33 से 2 घटाओ, आप इसका एवरेज तक पहुंच जाओ। इस एवरेज तक पहुंचने से 29 को क्या लिखा जा सकता है, आज ही पढ़ाए थे, 31 माइनस 2, 31 प्लस 2। इससे क्या होगा, a plus B A minus B के फॉर्म में आते ही a square minus b square, 31 का स्क्वायर 961 माइनस 2 का स्क्वायर 4, 961 माइनस 4, 957 यहां से माइनस होगा। अब देखो 50 में अगर मैं 80 जोड़ दूं तो ये आ जाएगा, क्योंकि साथ में तो कुछ जोड़ना जरूरी नहीं है, और ये आपका आ चुका है 1037, तो यहां से आप पहुंच जाओगे 480। तो यहां पे इससे आप माइनस करोगे 480 और डिवाइड इसको किससे साथ करोगे, डिवाइड इसके साथ करोगे 3 के साथ। आपकी मर्जी, आप माइनस करने के बाद एक साथ डिवाइड कर सकते हो, नहीं तो कल मैंने सिखाया हुआ था इंडिविजुअल भी डिवाइड कर सकते हो। जैसे कि इंडिविजुअल डिवाइड कर दूं तो ये 6 आ जाएगा, ये 2 आ जाएगा, 9 आ जाएगा, ये सिक्स वन सिक्सटी आ जाएगा। माइनस जब मैं करूंगा तो यहां पे मेरे पास 69, 69 होने से ये कितना हो गया 229 और ये हो गया 400, 4 6 कितना आ रहा है, क्या हो गया 469 है ना, पक्का ना, 469 ही है। तो अप्रोक्सीमेटली हम जा सकते हैं ऑप्शन नंबर ई, क्योंकि और कोई ऑप्शन है ही नहीं, और कोई ऑप्शन है ही नहीं, तो हम जा सकते हैं 480 के साथ। जो बोल रहे हैं कि सर ये समझ नहीं आया, तो थोड़ा इसमें समझने वाली कोई बात नहीं। ये मेरे पास कितना है 29, ये मेरे पास कितना है 33। क्या इसको मैं लिख सकता हूं 31 माइनस 2, क्या इसको मैं लिख सकता हूं 31 प्लस 2, a minus b, a plus b जब आएगा a square minus b square, 31 का स्क्वायर 961 माइनस 2 का स्क्वायर 4, 961 माइनस 4 957।
इतना चीज जो लिख रहे हो ये सब कुछ दिमाग में आ सकता है अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो। 957 जब आप इससे माइनस करोगे ये 480 आएगा, ये वाला मैं भूल गया, 37 और 51, 37 और 51, 37 का 5 गुना होता है 1850, 1850 में और 37 जुड़ते ही ये बन जाएगा 1887। आप डायरेक्ट माइनस भी कर सकते हो अगर आप में हिम्मत है तो। 87 से 80 गया तो 07 रहा, 18 से ये 4 गया तो यहाँ पे मेरे पास कितना रहा, 14 रहा। अब इसको जब मैं 3 से डिवाइड करूंगा तो 3 4 बार आपका 12, फिर 20, 20 मतलब 6 बार, जि-, जिससे भी करो आपको 469 मिल रहा है, जिससे भी करो आपको 469 मिल रहा है, ठीक है। तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। चलो कुछ गंदा था सवाल, अब अच्छे सवाल के पास आ गए। बस आपको जानना होता है कि स्क्वायर रूट क्यूब रूट आपको कितने तक याद है। मेरा यही आया बट डर गया तो डिलीट कर दिया। अरे यस 469 ऑप्शन नहीं था। चलो चलो कोई नहीं, कोई नहीं, एक बार एक आध बार हो जाता है। Square root cube root, square root नहीं स्क्वायर याद रख लो, रूट तो अपने आप ही। ये भी कोई गड़बड़ है क्या, इतना टाइम तो अच्छा पता नहीं होगा और क्या, पता ही नहीं होगा आंसर क्या है, मतलब रूट्स क्या है और क्या, नहीं तो टाइम इतना कुछ लगता, कभी नहीं लगता। अब अगर मैं आपसे बस इतना कहूं कि ये आपके पास कितना है, ये आपके पास 2704 है, तो आप मुझे मना करोगे नहीं। 2704 अगर मैं आपसे कहूं ये किसके स्क्वायर के आसपास है, ये 2500 के स्क्वायर के आसपास है, 50 के स्क्वायर के आसपास है, उससे हल्का ज्यादा है तो 50 से हल्का ऊपर, और 4 में एंडिंग होगा तो इसका जो स्क्वायर रूट होगा वो 2 से एंडिंग होना चाहिए, 2 से एंडिंग होगा ना तो, तो वही जाके 2 2 4 होगा। सर 8, अरे 8 मतलब 58, बहुत ज्यादा ऊपर जाना होगा, वो कि 60 के स्क्वायर 3600 के आसपास आना चाहिए वो चीज। तो यहां पे ये जो वैल्यू हो गया ये 52 का स्क्वायर रूट है, प्लस यहां पे आपके पास रूट एक्स है, मुझे उसमें कोई दिलचस्पी नहीं। अब यहां पे आओ, यहां पे मेरे पास वैल्यू है 4761। क्या यहां पे मैं ये कह सकता हूं कि 4900 यानी कि 70 के स्क्वायर के आसपास है? हाँ सर, 70 के स्क्वायर के आसपास अगर एक में एंडिंग है तो मैं ये क्या कह सकता हूं सर, एक में एंडिंग है मतलब आपका 1 से नहीं तो 9 से एंड होना चाहिए। 1 से एंड होगा तो 70 से नीचे 61 बहुत दूर हो जाएगा, जो कि 3600 के आसपास होना चाहिए। तो मैं जाऊंगा किसके साथ, ब्लाइंड गेस, ऑब्वियस सी बात है 69। जब 69 होगा तभी तो लास्ट में आपका ये आ जाएगा ना 1। और क्रॉस चेक करने के लिए बस इतना कहना 69, जितने लोग स्क्वायर पड़े हुए हैं, 69 50 से कितना ज्यादा है, 69 जो है वो 50 से 19 ज्यादा है, तो 19 का स्क्वायर का इंपॉर्टेंस 361 लास्ट में आना चाहिए। क्या वो वही आ रहा है? बिल्कुल वही आ रहा है। तो यहां पे ये परफेक्ट 69 है, इज इक्वल टू, ये तो परफेक्ट साक्षात क्यूब है, किसका, 19 का, तो यहां पे ये 19 आ गया। बस आपको करना क्या था, आपको 52 से 69 माइनस करना था और यहां पे ये आ जाएगा माइनस का 17 और इसको लेके आरएचएस पे प्लस कर देना था।
17 और 19 जब जुड़ेंगे तो आरएचएस बनेगा 36, जो कि रूट एक्स के बराबर है। तो x का वैल्यू पाने के लिए आपको दोनों साइड स्क्वायर करना होगा और 36 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, 1296। तो 1296 ऑप्शन नंबर ए इस सवाल का बिल्कुल सही जवाब है। मतलब अगर ऐसा एक सवाल आ गया जहां पे आपको कोई कोई स्क्वायर स्क्वायर रूट याद है तो ही आप कर सकते हो, नहीं तो आपको आगे भी बढ़ जाना चाहिए, खुद को ही जानना चाहिए कि मुझे ये चीजें याद नहीं है तो मैं आगे बढ़ जाऊं तो सही है। लेकिन मुझे भी याद नहीं था, बट हम थोड़े ब्लाइंड गेस के साथ जा सकते हैं, जैसे कि 4900 के आसपास 70 का स्क्वायर होता है, उससे हल्का कम, 1 में एंडिंग 69 का ही होगा। 2700, 2525, सॉरी 50 के स्क्वायर के आसपास है, थोड़ा ज्यादा, 4 में है तो 2 में एंडिंग 52। ब्लाइंड गेस के साथ भी आप सवाल को बना सकते थे। नेक्स्ट सवाल आपके सामने, ये करने लायक है तो देखो, थोड़ा मैंने माइनस कर दिया, कोई नहीं सर भूल गए थे, अरे कोई नहीं यार आशु जी, प्रैक्टिस लेकिन बनाए रखिएगा, प्रैक्टिस पे कोई कमी नहीं चाहिए। जल्दी स्पीड बढ़ाओ। 25 लीमा जी बोल रहे हैं, देखते हैं क्या 25 इस सवाल का सही उत्तर है। लीमा मेहती जी बोल रहे हैं 25, दीपक चौधरी भी बोल रहे हैं। तो आइडियल टाइम इस सवाल का हम 25 सेकंड मान सकते हैं। आप लिखा कम करो यार, ये 50% आधा है, 540 का आधा कितना होता है, बस यही लिखो ना 270, बस भूले ना, इसीलिए यहां पे ये 264% ऑफ 50 है बेटा, कई बार पढ़ा चुका हूं। 264% से कंफर्टेबल नहीं हो, शिफ्ट कर दो परसेंटेज को, 50% से कंफर्टेबल हो, 50% आते ही हाफ करना है अभी 264 का, 264 का हाफ कितना होता है 132। अब ये वाला चीज जब मैं ऐड करूंगा तो ये कितना आ जाएगा 402, और 402 जो है वो कुछ एक्स परसेंट है किसका, कुछ 1608 का। ये वैल्यू मुझे डायरेक्ट जाता नजर आ रहा है, आपको नजर आया नहीं मुझे नहीं पता। 400 का 4 गुना 1600, 2 का 4 गुना 8, 4 यहां पे कैंसिल किया 25 में, 25 क्रॉस मल्टीप्लाई हो गया तो एक्स का वैल्यू 25। खूबसूरत, कुछ तो नहीं था, आराम से 25 सेकंड्स के अंदर बनने वाला सवाल था, बस कंफ्यूजिंग लैंग्वेज में दिया था और कुछ भी नहीं, परसेंटेज को शिफ्ट करना आता है तो काम खत्म। नेक्स्ट सवाल, इसमें भी कुछ भी नहीं है, फोर टाइम, बहुत सही बहुत सही बहुत सही। इस सवाल के आंसर बताओ जल्दी से। 9 आ रहा है अक्षिता सिंह जी का, बहुत ही कम समय में 15 सेकंड के अंदर, बहुत बढ़िया, अगर 9 हुआ तो सही जवाब। बाकी लोग ममता पानदी, तनिषा, कोमल, देवेश, शुभम, पारस, सुमत, सभी लोग बोल रहे हैं 9। तो देखते हैं 20% मतलब 1/5 है, और 1/5 किसका, वो भी 165 का। अगर 5 से काटो तो ये कितने बार जाएगा, 33। चलो कोई बात नहीं, ये 33 आरएचएस में जाके माइनस होगा क्योंकि क्वेश्चन मार्क का रूट एलएचएस में आके प्लस में बैठेगा।
अब ये जो माइनस होगा वो किससे माइनस होगा? अब देखो 45% ऑफ 80, भैया ये भी बढ़िया चीज है, 45% ऑफ 80 नहीं, 80% ऑफ 45। आज तो मतलब आप शिफ्टिंग में माहिर हो जाओगे। 45% ऑफ 80 नहीं, 80% ऑफ 45। फायदा क्या है? 80% फोर बाई फाइव होता है, वो जब मैं 45 का निकालूंगा तो ये गया 9, 9 चौके ये कितना हो गया 36, और ये 33 आके माइनस होगा 33, ये हो गया आपका 3 रूट एक्स का वैल्यू। तो एक्स कितना आएगा, दोनों साइड स्क्वायर करने के बाद 3 का स्क्वायर कितना होता है 9। तो ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का बिल्कुल सही उत्तर है। तो करना कुछ भी नहीं है, बस परसेंटेज शिफ्टिंग। बहुत से बच्चे सोच रहे होंगे खुद को बड़ा स्मार्ट, नहीं वो भी सोचने से चलेगा अगर आपको याद है तो। 45% आप नाइन बाई ट्वेंटी भी ले सकते हो, क्योंकि ये जो वैल्यू है ये खूबसूरत सा इसके साथ जा रहा है, तो ये भी आप ओवर स्मार्ट निकले तो बहुत बढ़िया, ये अगर याद है तो और अच्छी बात है यार। चलो ये मैंने पहले बोल दिया आप लोगों के कमेंट करने से पहले, सावन जी, क्षितिज जी, ठीक है। स्पीड कहाँ है? ओ थोड़ा चेन खींच गया, विथ मैच्योरिटी बताएंगे, मजा आ गया सर। चलो डी एटी आ रहे हैं। कल हमने मैच्योरिटी का एक चीज देखा था, कल हमने मैच्योरिटी का क्या चीज देखा था कि टाइम, कल या परसों हम किससे बात कर रहे थे, शायद यहां पे या प्लस कहीं पे, कि समय आने से आपको पता चल जाता है कि 33% अच्छा नहीं है, 33.33% अच्छे हैं। सिमिलरली जब आप इस कॉम्पिटिटिव लाइन में घुसे होगे तो आपको एडिशन सब्ट्रैक्शन अच्छा लग रहा होगा, लेकिन जब आप कुछ दिन गुजारोगे और आप मल्टीप्लिकेशन के इतने कैलकुलेशन के ट्रिक्स व्रिक्स जान जाओगे, आपको सबसे ज्यादा डिफिकल्ट एडिशन सब्ट्रैक्शन लगेंगे। बोलो हाँ या ना? एक बार तो आप मुझे बताओ, मैं तब से पढ़ाए जा रहा हूं, एक तो आउट ऑफ द कॉन्टेक्स्ट चीज आना ही चाहिए। विथ मैच्योरिटी आपको पता चल जाएगा कि addition subtraction is way difficult as compare to this multiplication and division. ये मैच्योरिटी में तो छोड़ ही देता है ऐसे सवालों को, किंचातानी वाला सवाल, ठीक है। तो चलो देखते हैं इस चीज को। बहुत लोग यस बोल रहे हैं, चलो वेरी गुड, बहुत बढ़िया। चलो ना बोलने से बोलना पड़ेगा, मजबूर हो तुम लोग, ठीक है। तो सबसे पहले 25% का सीन, 25% का सीन यानी कि 1/4 किसका निकालना है, 8, ये 4852 है, माइनस यहाँ पे 3478 है, माइनस यहाँ पे 226 है। अब देखो एक ही बार में अटैक करना होता है, कैसे, 2 सही में टू से मैं एट माइनस करूंगा, अच्छा ये प्लस में है, अच्छा राहत भरी सांस। Two plus six eight, eight minus eight zero, okay sir zero. Five, five plus two seven, seven minus seven zero, बहुत बढ़िया। Eight plus two ten, ten minus four six, बहुत बढ़िया। Four plus two six, sorry two नहीं है ना, four minus three, four minus three कितना हो गया वन। तो इस टोटल चीजों के अंदर से अगर आप यूनिट डिजिट से अपना कैलकुलेशन स्टार्ट करोगे तो ये वाला वैल्यू आपके पास कितना आ जाएगा, सोलह सौ आ जाएगा। और ये वैल्यू आपके पास सोलह सौ आते ही चार से जब आप कैंसिल करोगे तो ये खूबसूरत सा वैल्यू चार सौ आ जाएगा। माइनस यहां पे आपके पास ट्वेंटी परसेंट यानी कि वन बाई फाइव है, किसका, आपके पास जो है इस वैल्यू को राउंड ऑफ कर सकते हो आप लोग, क्योंकि पांच से कटने वाला इसके नियरेस्ट नंबर की अगर मैं बात करूं तो इसको भी मैं सोलह सौ ले सकता हूं। और इसको अगर मैं सोलह सौ लूंगा तो मैं क्लियरली देख सकता हूं कि पांच को जब मैं सोलह सौ से कैंसिल करूंगा तो ये तीन सौ अस्सी, सॉरी तीन सौ बीस आ जाएगा। अब चार सौ से जब तीन सौ बीस माइनस होगा तो फाइनल वैल्यू आपके पास कितना आ जाएगा, अस्सी। तो यहां पे ध्यान देने वाली बात क्या है, कुछ हद तक हम अपने कैलकुलेशन को इजी बनाने के लिए फिफ्टीन नाइंटी एट को भी सोलह सौ का सहारा लेके कर सकते हैं, और ये उसको करना ही है और कोई रास्ता नहीं है आपके पास। तो जब भी कैंसिल आउट करने होंगे और नंबर बहुत ही क्लोज होंगे किसी हंड्रेड के प्लेस के साथ, तो आप उनको आंख बंद करके एज्यूम कर सकते हो अप्रोक्सीमेशन के केस पे। नेक्स्ट सवाल, छोटा क्वेश्चन है, अब स्पीड बढ़ाओ सर, प्लस है, अच्छा हाँ वो मैंने चेंज कर लिया था, चलो थ्री ट्वेंटी, वेरी गुड। टेन आ रहा है सबके आंसर, बहुत कम टाइम में, बहुत बढ़िया। क्या मैं ये देख पा रहा हूं ये थर्टी परसेंट है? हाँ सर, और ये आपके पास टू फिफ्टी है। देखो हमेशा मेरे बातों को बहुत ज्यादा सीरियसली मत लेना सर, आप ना मतलब पूरे दल बदलू है, कभी ये बोलते कभी अरे नहीं बेटा, ये नंबर्स बोलते हैं, नंबर्स के हिसाब से मैं चेंज होता हूं। मैंने आपको ये बताया था कि ढाई सौ परसेंट निकालना ईजी है, बट देखो ना तीस परसेंट भी निकालना ईजी है ना। यहां पे आप अगर बत्तीस होता, चौंतीस होता, थर्टी सिक्स होता, थर्टी एट होता तो बात अलग थी। ये तो थर्टी परसेंट है ना दो सौ पचास का, तो इसको मैं क्यों दो सौ पचास करूं? थर्टी परसेंट खुद ही सिंप्लीफाइड वर्जन है, दो सौ पचास का दस परसेंट होता है पच्चीस, तो तीस परसेंट कितना होगा, पच्चीस या पचहत्तर। समझ रहे हो ना कैसे नंबर्स का गेम हो रहा है। ये थर्टी होते ही मैं थर्टी परसेंट को कंसिडर करूंगा, लेकिन ये बत्तीस, चौंतीस, छत्तीस, अड़तीस, अट्ठाईस, चौबीस, छब्बीस कुछ होता तो मैं ढाई सौ परसेंट कंसिडर करता। और अगर ये पचहत्तर है तो यहां पे अगर मैं बात करूं तो यहां पे ये वाला जो माइनस का चीज है वो इधर आ जाएगा। ये पांच का स्क्वायर, पांच का स्क्वायर जो है वो क्या होता है, पच्चीस कहलाता है, और पांच का स्क्वायर जो पच्चीस है वो अगर इधर आ जाएगा तो वो ऐड हो जाएगा, और ये क्वेश्चन मार्क का स्क्वायर है तो ये पचहत्तर और पच्चीस जुड़ते ही सौ किसका स्क्वायर होता है भैया, दस का स्क्वायर होता है सौ। तो करेक्ट आंसर यहां पे ऑप्शन नंबर ई हो गया सवाल का सही उत्तर। नेक्स्ट सवाल, मेरा जवाब दे दो ना सर। हाँ सर मैं क्लैट के लिए प्रिपेयर कर रहा हूँ कि आपके प्लेलिस्ट से वीडियो देखो, टू बी वेरी ऑनेस्ट, मतलब मैं कुछ नहीं कहूँगा, अगर आप उसके कमेंट पढ़ेंगे तो बहुत से बच्चों ने कहा है कि क्लैट एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रह रहे हैं, ठीक है। आपके लेवल्स भी उसी तरह से आ जाएंगे, तो वीडियो सफिशिएंट होंगे, वादा है, ठीक है। सर कितना क्वेश्चन करना चाहिए डी एंड Arithmetic का RBI assistant के लिए? जितना पॉसिबल है, रेस्ट्रिक्शन लिमिट रोक नहीं, जितना अपना बेस्ट हो सके दो। सभी के आंसर यहाँ पे 300 आ रहे हैं, मतलब बहुत इजी होगा। 25% आपको निकालना है, यानी कि वन बाई फोर निकालना है, किसका? 960 का। 960 का ये हो गया आपके पास 240 प्लस ये 30% निकालना है किसका? 200 का। अब यहां पे ये कर सकते हो आप, देखो एक चीज, 200 दिखते ही 30% निकालने की जरूरत नहीं, परसेंट को डबल जीरो के साथ अगर कैंसिल करोगे तो 30 इंटू टू ये 60 आ गया, 240 में 60 जुड़ गया। ऐसे सवाल मैं आपको और फ्यूचर में नहीं दूंगा, जो लगेगा बहुत ईजी है, मैं कल जैसे खुद कर रहा था ना वैसे ही कर दूंगा, टाइम सेव होगा सभी का। ये जैसे कि 76% ऑफ 600 है, इसको मैं क्या कह सकता हूं कि 76% ऑफ 600, परसेंट के साथ ये डबल जीरो गया, तो आपको सिर्फ करना है तो 76 इंटू सिक्स करना है। 76 इंटू सिक्स कर रहा हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो इसको ऐसे ही रखे रहो 76 इंटू सिक्स। सर क्यों? क्योंकि डिवाइड में आपके पास आगे चेन है 21, 3 से कैंसिल करोगे दो बार, 3 से कैंसिल, कुछ गड़बड़ है क्या? ये तो कट, अच्छा ये 77% है, सॉरी ये 77% है, तो इसको रखे रहो। तो 77 अगर है तो 7 को इसके कैंसिल करोगे 11, 11 इंटू टू ट्वेंटी टू, बाजी मार लिया यार 22, ऑप्शन नंबर बी। एक छोटी सी लापरवाही, देखा आपने लापरवाही का नतीजा, वो तो अमिताभ बच्चन जी बोलते हैं ना, वही देखा आपने लापरवाही का नतीजा। अभी हमें दोबारा जाना पड़ा और दोबारा 20 सेकंड और वेस्ट करना पड़ा, तो थोड़ा इस चीज से बचिएगा कि दिस इज 77%, ठीक है। तो 77% अगर आप करते तो मल्टीप्लीकेशन करने की जरूरत नहीं है, डिवाइडेड बाई 21 है, ठीक है। Arithmetic के लिए सारे टॉपिक्स के लिए प्रैक्टिस कहां से करना है सर? आप जो भी है बुक ले लो ना, कहां से करने के लिए सबसे बेस्ट सोर्स होता है बुक, ठीक है, क्योंकि बुक जो है वो बड़े खूबसूरत तरीके से बड़े मेहनत से लिखे जाते हैं, जैसे कि उसमें कोई चीज ना छूटे, कोई कोना अनटच ना रह जाए, हर एक कॉन्सेप्ट से सवाल होते हैं। तो go for any book, and for book I will suggest you to go for A squad by adda247, Sachin Kumar ji. हो गया सर? मुझे एक क्वेश्चन, मेरी मैथ्स और इंग्लिश अच्छी, मुझे REASONING पजल में प्रॉब्लम, क्योंकि सर आप पजल के पीछे थोड़ा ज्यादा टाइम इन्वेस्ट करके उस चीज को, वीकनेस को स्ट्रेंथ में कन्वर्ट कीजिए, ज्यादा टाइम आप उसके ऊपर कन्वर्ट कीजिए। चलो बातचीत हम लास्ट में करेंगे, नहीं तो अभी के लिए फोकस इसके ऊपर। थोड़ा ज्यादा लंबा था इसीलिए शायद 40 सेकंड तक आप लोगों ने वक्त ले लिया, लेकिन फिर भी देर आए दुरुस्त आए। आकाश चंदा जी, अक्षिता सिंह, अंशिका जी, देवेश, सोमा, पीयूष, क्षितिज, सिमरन, ईशानी, सभी लोग बोल रहे हैं। 352, नहीं बी बोल रहे हैं, सी बोल रहे हैं, सी भी बोल रहे हैं, बी भी बोल रहे हैं। अब देखो क्या है, क्या ये 39.93% क्या ये 40% है? हाँ सर। 40% मतलब क्या ये टू बाई फाइव है? हाँ सर। 25% मतलब ये वन बाई फोर है? हाँ सर। ऑफ। यहाँ पे ये 799 मतलब ये, इसको लिखोगे क्या? ये 800 है ना, ये बटे में 10 है ना, 800 डिवाइडेड बाई 10 अगर करोगे तो ये 80 है ना, और 80 का स्क्वायर है। आपकी मर्जी, आप 6400 जानते हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो 80 80 रख दो, आपकी मर्जी, जो करना है करो, मुझे उससे कोई मतलब नहीं। माइनस यहाँ पे आपके पास 24 और 12 है। 24 और 12 करने का एक बहुत खूबसूरत मेथड है। क्या 24 भी एक तरह से आपको 12 इंटू दो दिखता है सर, इससे काट फायदा क्या? 12 और 12, 12 का स्क्वायर सभी को याद होगा 144, बस उसी का डबल करना है, यानी कि 288 बस माइनस करना है। जब आप माइनस करने के लिए गए तो पांच चौके बीस, बीस आपने जब कैंसिल किया, यहाँ पे ये 4 बार गया, 80 का 4 गुना होता है 320, 320 का दुगना होता है 640 से आपको माइनस करना है 288। 88 में कितना जोड़ोगे? 12 जोड़ोगे तो 300 हो जाएगा, और 40 जोड़ोगे तो 12 और 40 आपको टोटल 52 जोड़ने हैं, तब जाके आप पहुंचोगे कहां पे? 340 पे। 640 पे पहुंचने के लिए और 300 का सहारा लो तो माइनस करोगे तो 352 इस सवाल का सही उत्तर option number C. Time consuming थोड़ा था, नहीं इतना भी ज्यादा नहीं था, तो थोड़ा स्पीड बढ़ाओ, आप में ही थोड़ी कमी है, जल्दी। 7 कमलेश गुप्ता जी बोल रहे हैं, अंशिका शिवारे जी बोल रहे हैं 7, यही परफेक्ट स्पीड है यार दिवेश जी, बहुत बढ़िया। जैसे कि 400%, 400% से तो पहले इस परसेंट को काटो, 4 गुना, 4 गुना किसका? 50 का। आपकी मर्जी, आप इसको मल्टीप्लाई करके चलो या 25 के साथ डिवाइड करके चलो। क्यों? क्योंकि 50 और 4 का मल्टीप्लीकेशन में आपको सेकंड्स, फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स लगेंगे। 50 का 4 गुना कितना होता है? 200। अगर लिख भी लिए तो पाप नहीं होगा। और बटे में अगर आप 25 कर रहे हो तो ये 25 8 बार जाएगा, नहीं तो आप 4 इंटू पचास को रखे रह सकते थे और 25 को जब आप डिवाइड करते तो ये भी 4 दूनी 8, तो दोनों में ऑलमोस्ट सेम टाइम लगेगा। यहाँ पे थिंकिंग एनालिसिस में 1-2 सेकंड चला जाएगा, यहाँ पे अटैकिंग में 1-2 सेकंड। अल्टीमेटली दोनों का काम एक ही आएगा 8, और वो भी आइडियल टाइम परफेक्टली आ जाएगा। कोई टाइम सेविंग यहाँ पे नहीं है, आपकी मर्जी। यहाँ पे ये क्वेश्चन मार्क का स्क्वायर है तो यहाँ पे ये प्लस हो जाएगा, ऐड होगा। ये आपके पास 1681 है और 1681 आप सभी को पता है 1600 जो है वो 40 का स्क्वायर है, 1 में एंडिंग है, 40 से हल्का ऊपर 41 ही होगा, 41 यहाँ पे ऐड हो गया तो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क का स्क्वायर रहेगा। 41 और 8 मिलने से 49 किसका स्क्वायर होता है? क्लियरली 7 का स्क्वायर होता है। तो option number D is the absolutely correct answer for this question. कोई नहीं, अरे इमोजी यूज करने से क्या प्रॉब्लम है, करने दो, ठीक है। साहिल जी सेवन, अच्छा मैं साहिल जी के सेवन देख के कूद पड़ा था, लेकिन सेवन इसके पहले सवाल का। साहिल जी आप लाइव आओ तो पहले। 129 इस सवाल के जवाब आ रहे हैं। सत्य प्रमोद जी, आकाश चंदा, अंशिका, वेरी गुड यार। ममता आकाश बहुत बढ़िया यार, बहुत बढ़िया। 129 ज्यादातर आंसर। सबसे पहले हम गए, हाँ सर गए गए, जब हम देखें तो यहाँ पे 83 का सीन है बड़ा क्लियर, प्लस यहाँ पे आप देखोगे तो 4 और 12, 12 चौके कितना होता है 48, और यहाँ पे माइनस कितना होगा जरा ध्यान से देखोगे तो ये 58 है, और इसको डिवाइड करना है 29 से, तो ये कितना आएगा आपके पास 2 आएगा। आपकी मर्जी, आप टोटल इन दोनों को ऐड करके माइनस करते हो या फिर माइनस करके ऐड करते हो, ये आपका कंप्लीट कॉल है, मुझे उससे कोई प्रॉब्लम नहीं। 80 और 40, 120, 8 3 11, 120 11, 131, 131 से जब मैं 2 माइनस करूंगा तो मेरे पास बचेगा 129, जिस भी तरीके से जाऊंगा तो ये बहुत ही इजी लेवल का था। ऑप्शन नंबर ए इस सवाल का सही उत्तर था, और आपने 15 सेकंड में किया भी, hats off, keep it up, बहुत बढ़िया। उसी तरह से स्पीड को कंटिन्यू रखिएगा। कल के कंपैरिजन में आज सवाल अच्छे लेवल के हैं, क्योंकि डे बाय डे थोड़े तो लेवल बढ़ने चाहिए। काफी ज्यादा टाइम, थोड़ा कंफ्यूजिंग है शायद। 176 देवेश कुमार जी का आंसर आ रहा है। सिमरन सक्सेना का 176, 42 माइनस 4, 38 सेकंड्स ऑलमोस्ट आपने लगाए। देखते हैं क्या ये वर्थ इट था, शायद वर्थ इट होगा। शायद वर्थ इट क्यों होगा, मेरे दिमाग में यहां पे आ रहा है। एक चीज यहां पे आप थोड़ा बच सकते थे, 16% दिख रहा है यहां पे, एंडिंग में 75 दिख रहा है। 16% को बटे में 25 के फॉर्म में लिखा जा सकता है। 4% जो होता है वो 1/25 होता है, तो 16% उसका 4 गुना, ये 4/25 का ही वैल्यू है। 16% जो है वो 4/25 का वैल्यू है। इससे आप शायद थोड़ा अपना कीमती वक्त बचा सकते थे अगर आपको इंस्टेंट ये चीज याद और माइंड में अटैक करे तो। माइनस करना है किसको, इस वाले चीज को। अगर इस वाले चीज को देखूं तो ये 30% है, इसके लिए कुछ भी बिना लिख के आपको आंसर निकालना है। कैसे, ये तो स्मूथ है। ये आपके पास 1120 है, आपको दिख रहा है विजिबल 1120। इसका 10% कितना होगा 112, तो 30% इसका कितना होगा, इसका ट्रिपल 336, वो एलएचएस में आके माइनस होगा। तब जाके आरएचएस में आपके पास 25% यानी कि 1/4 किसका बचेगा, किसी एक्स का बचेगा। काम खत्म। अब बस आपको यहां पे 25 से कैंसिल करना है। 25 9 जा 225, टू फाइव, यानी कि ये हो गया फाइव, नाइनटी फाइव इंटू फोर, नाइनटी फाइव का डबल वन नाइनटी, उसका डबल थ्री एट्टी, थ्री एट्टी से जब मैं थर्टी सिक्स को माइनस करूंगा तो क्लियरली मेरे पास कितना वैल्यू बच जाएगा फोर्टी फोर, और ये फोर्टी फोर जब आके ये फोर मल्टीप्लाई हो जाएगा डिनोमिनेटर से तो forty four into four one hundred and seventy six x का वैल्यू आ जाएगा। तो आइडल टाइम इसका होना चाहिए, थोड़ा टाइम लग सकता है लेकिन कैलकुलेशन में आपके सामने क्लियर विजिबिलिटी होना चाहिए, ठीक है। तो ये बड़े खूबसूरत तरीके से आप लोग कर सकते हो। करना क्या था, सबसे पहले इसका रोल चार बटा पच्चीस, दूसरा रोल किसका, यहाँ पे कुछ लिखे बगैर एक एक दो शून्य तक पहुंचना था और दस परसेंट एक सौ बारह, तीस परसेंट उसका तीन गुना, एक सौ बारह का तीन गुना तीन सौ छत्तीस लेके बाएं तरफ। इधर कैलकुलेशन के बाद चौवालीस जो होता है वो किसी का पच्चीस परसेंट एक चौथाई के बराबर है, तो वो नंबर खुद चौवालीस का चार गुना एक सौ छिहत्तर में बैठना चाहिए। मैंने यूनिट डिजिट से उड़ा दिया, अरे बाप रे, वेरी गुड। लेकिन अप्रोक्सीमेशन में यूनिट डिजिट से खतरा है। कौन से वाले में हमें पता चला, याद है फोर सिक्सटी नाइन और फोर एटी, बच के रहिएगा। एटी वन इसका भी आंसर आ गया, अरे बाप रे, आप लोग क्या कर रहे हो रे, बहुत जबरदस्त। ओ छोटे छोटे स्क्वायर थे ना इसीलिए, बड़ा बड़ा स्क्वायर आया था तो अटक गए थे। थ्री ट्वेंटी फोर का स्क्वायर रूट कितना होता है यहाँ पर, अच्छा कुछ है ही नहीं, और क्या, ये तो सारे के सारे वैल्यूज विजिबल है। सोलह यहाँ पे प्लस का रूट एक्स, यहाँ पे माइनस, यहाँ पे तेरह सौ इकतीस का क्यूब रूट, तेरह सौ इकतीस उस वक्त थोड़े यही फॉर्मा था क्वेश्चन, लेकिन बड़े बड़े नंबर्स थे, अटक गए, छोटे नंबर्स तो अटैक कर दिए। ये कितना है ग्यारह, अठारह से ये सोलह जाएगा तो आपके पास बचेगा कितना दो, दो यहाँ पे ग्यारह से जाएगा तो बचेगा कितना नौ, नौ रूट एक्स के बराबर है तो एक्स कितने के बराबर नौ का स्क्वायर यानी कि इक्यासी। ऑप्शन नंबर बी इस सवाल का बिल्कुल सही उत्तर है। और ये लेवल एग्जाम में आएगा, उतने बड़े नंबर जो ये प्रीवियस था वो प्रैक्टिस के लिए था, इतना बड़ा नहीं आएगा। नॉर्मल एडिशन सब्ट्रैक्शन है, क्या मैं ये चीज देख सकता हूं? क्या सर, क्या आप देख रहे हो? ये एट सिक्सटी सिक्स है, हाँ, उससे जब मैं सिक्स ट्वेंटी सिक्स को माइनस करूंगा तो यहाँ पे फोर्टी बच जाएगा और ये टू फोर्टी बच जाएगा, हाँ सर। यहाँ पे मेरे पास ये ट्वेंटी फाइव है, हाँ सर, और उसका यहाँ पे ट्वेंटी टू टाइम्स करना है, हाँ सर, आपकी मर्जी आप किधर से जाओ। ट्वेंटी फाइव का ट्वेंटी टाइम्स पाँच सौ और टू टाइम्स पाँच सौ पचास, पाँच सौ पचास से जब ये दो सौ चालीस जाके माइनस होगा तो आपके सामने जो वैल्यू होगा वो किसके बराबर होगा, क्वेश्चन मार्क का वैल्यू तीन सौ दस। ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का बिल्कुल सही उत्तर होगा। ये करो, छोटे छोटे क्वेश्चन मैं खुद निपटा दूंगा, आप उसके लिए मेहनत मत कीजिए, आप थोड़े अच्छे अच्छे क्वेश्चन कीजिए।
261, बहुत बढ़िया यार, बहुत जबरदस्त। मैं इधर देख रहा था आप लोगों के आंसर। तो यहाँ पे एक चीज मैं जो फील कर रहा था मैं आपको बता दूं, मैंने आज ही आप लोगों को कहा कि इसको 62% को 450 ना लेके 450% ऑफ 62 लेना है, मैंने कहा था। बट यहाँ पे मैं एक और तरीका कहूंगा, क्योंकि 450 किसी चीज का साढ़े चार गुना करना और वो भी बासठ जैसे चीज का डिफिकल्ट तो नहीं होगा। जैसे कि बासठ का चार गुना अगर मैं करूं तो 248, और अगर हाफ में कर दूं 31 तो 248 और 31 मिलते ही 279। क्या ये चीज परफेक्ट है 279? और अगर ये 279 परफेक्ट है तो आप इसको कैसे जा सकते थे? और एक बार, अरे परफेक्ट है या नहीं एक बार बताओ, नहीं तो कोई डाउट है तो मुझे पूछ सकते हो। अगर ये 279 परफेक्ट है या नहीं वो जानना है आप लोगों को, तो आप एक चीज कर सकते हो। क्या यहाँ पे जो पुराना वाला मेथड है उसको लगाना। सर पुराना वाला मेथड, यहाँ पे 62% ऑफ आपको 450 का निकालना है। यहाँ पे मैं कौन सा मेथड कह रहा हूं कि परसेंट के साथ एक जीरो आप कैंसिल कर दो। इधर एक जीरो कैंसिल करने के बाद मैं आपको कहूंगा कि एक नंबर को पांच से कैंसिल करो, एक नंबर को दो से कैंसिल करो। ये आपको थोड़ा ज्यादा जल्दी पहुंच, 279 तो दिख रहा है, हाँ भी नहीं बोल रहे थे कोई, यहां तो मुझे क्लियरली विजिबल हो रहा है 279। और एक नंबर को पांच में, एक नंबर को दो में कैंसिल करने के बाद जो 31 इंटू नाइन आएगा वो कितने के बराबर आएगा, 279। आ गया काम खत्म। प्लस 11.11 को जितने लोगों ने अपने जिंदगी में 11 लेके गलती किया होगा वो जिंदगी में ये चीज नहीं भूलो कि 11.11 क्या होता है, ये वन बाई नाइन का वैल्यू है। जब भी बेसिक परसेंटेज वैल्यूज रहते हैं उनके वैल्यूज को अप्रोक्सीमेट मत करना। और वन बाई नाइन अगर मैं 729 का लूं तो ये क्लियरली 81 आता है, तो 81 जब इसमें ऐड होगा तो डरने वाली कोई बात है नहीं। 270 में 80 जुड़ते ही 350, 9 1 10, तो 360 हो चुका है अब तक का वैल्यू। उसमें से माइनस कितना होगा, 33 का 3 टाइम्स। अब 33 का 3 टाइम्स कितना होता है, 99। 99 माइनस करना एक बड़ा खूबसूरत चीज है। क्यों? आप पहले तो 360 से 100 माइनस कर दो, कितना आ जाता आपके पास, 260 आ जाता। लेकिन आपने तो कभी 100 माइनस नहीं किया था, आपने तो 99 माइनस किया था, तो एक एक्स्ट्रा रहना चाहिए था आपके पास। तो 260 में एक एक्स्ट्रा 261 इस सवाल का सही जवाब है। तो यहाँ पे मल्टीपल अप्रोचेस के साथ आप बच सकते थे, जैसे कि साढ़े चार गुना भी कर सकते थे अगर आपका कैलकुलेशन फास्ट हो, जैसे कि मैंने किया 62 का चार गुना 248 और 62 का आधा 31, 248, 31, 279 डायरेक्ट दिख गया होगा। नहीं तो आप ये कर सकते हो परसेंट के साथ 450 का जीरो और एक बार पांच में एक बार दो में कैंसिल करके, आपकी मर्जी कंप्लीटली। बोला था, अच्छा ठीक है, सॉरी देखा नहीं था। सर आपकी QUANTUM CAT वाली सीरीज मेंस का सिलेबस कवर हो जाएगा ना इस फॉर SBI PO? ये सीरीज ऑसम है सर। हाँ बिल्कुल, बहुत जबरदस्त तरीके से हो जाएगा उसके लिए। भाई क्यूब कितने जानिबा कथा, क्यूब कोड़िए जाएंगे मन रखो काफी।
90 90 90 ई तक सबके आंसर्स आ रहे हैं। 90 अगर आप लोगों के आंसर आ रहे हैं तो मैं यहाँ पे दिखाना चाहता हूं आपको 2025, ये चीज आपको जाने रखना चाहिए, ये 45 का स्क्वायर होता है। सर ये कैसे करें? अगर 25 है तो लास्ट में 5 डाल दो, 20 को कंसेक्यूटिव नंबर्स में स्प्लिट करो। कंसेक्यूटिव नंबर मतलब क्या मैं 20 को 4 और 5 लिख सकता हूं? हाँ सर। और छोटे वाले नंबर को डाल दो, 4 और 5 का छोटा 4 को डाल दो। प्लस यहां पे आपके पास क्या है, यहां पे अगर मैं देखूं तो 40% है, किसका? 160, कोई 2/5 नहीं। फिर मल्टीप्लाई करोगे 32 इंटू 2, 160 का कितना ना यार, परसेंट के साथ दो जीरो कटता हुआ भी नजर आ रहा है। और अगर परसेंट के साथ दो जीरो कटता हुआ नजर आ रहा है तो 16 चौके कितना हो गया आपके पास? 64, नहीं तो 10% 16, 4 गुना 64। माइनस यहां पे क्या होगा, अब 8 का स्क्वायर, बहुत खूबसूरत, 8 का स्क्वायर भी 64, मतलब ये काम खत्म हो चुका है। यही जो इकलौता 45 बचा है वो x बटे में ये 2 है, तो 2 जब आके मल्टीप्लाई होगा तो x का वैल्यू 45 इंटू 2 कितना आ जाएगा? 90। Option number A is the absolutely correct answer for this question. Next सवाल, बहुत जल्दी कर रहे हो यार, 20 सेकंड में, बहुत बढ़िया है आप लोगों का स्पीड, जबरदस्त, करते रहो ऐसे ही। अब तो 400% विजिबल हो गया होगा क्या चीज होना हो चाहिए वहां पे। 6 आ रहा है सभी के आंसर, परफेक्ट, बहुत स्पीड। 400% का मतलब आज तो आपको समझ आ ही गया होगा कि 4 गुना की बात की जा रही है 150 का। आपको क्या करना है, 150 को 4 से गुणा करके डिवाइड करना है या गुणा ना करके रखना है। गुणा करने से सेकंड लगेगा, डिवाइड करने से सेकंड लगेगा, तो मल्टीप्लाई करके ही आगे बढ़ जाओ। 150 का 4 टाइम्स नियम के अनुसार कितना होता है? 600, और उसके साथ डिवाइडेड बाई कितना है? 50। 600 जब 50 के साथ जाएगा तो ये 12 बचेगा। अब ये किसके बराबर है? ये किसी एक नंबर के स्क्वायर में डिवाइडेड में क्या बैठा है, यहाँ पे ये 96 और यहाँ पे ये 32, 96 बटे 32 अगर मैं करूं तो ये 3 बार जाएगा, तो एक्स स्क्वायर अपॉन में 3, 3 जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो 36 जो है वो एक्स स्क्वायर का वैल्यू है, तो एक्स का वैल्यू कितना होगा? रूट अंडर ऑफ 36 यानी कि 6। अब स्पीड आ रहा है आप लोगों का, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट सवाल, पूरा प्रैक्टिस कर दो जैसे आज, और सिंप्लीफिकेशन अप्रोक्सीमेशन स्पीड मैथ करने की जरूरत नहीं, एक दिन का कोटा कंप्लीट हो जाएगा आपका। रुक से गए, ऐसा तो रुकने लायक कुछ नहीं था। 180 बहुत लोगों के आंसर आ रहे हैं, देखते हैं क्या है 180 के पीछे का राज। यहाँ पे ये 19 इंटू 6 है, क्या आपको दिखा 19 इंटू 6 114 होता है? हाँ सर। माइनस ये 156 से मुझे माइनस कितना करना है? 13 6, 13 6 जा कितना होता है? 13 6 जा 78, डरना बिल्कुल भी नहीं है। 22 और ये 56, 22 और 56 अगर आप ऐड करोगे तो यहाँ पे ये 78 है, 156 माइनस 78 करोगे तो 78 ही आएगा।
अब 114 से जब मैं 78 को माइनस करूंगा तो 22 और 14 मेरे पास बचेगा कितना, 36। और 36 का मल्टीप्लीकेशन जब लास्ट में अल्टीमेटली ब्रैकेट खुलने के बाद 5 के साथ होगा तो 36 5 जा 180। इस सवाल का सही जवाब है। अंदर से निकलते जाओ और आंसर निकालते जाओ। 19 सिक्स जा 114, यहाँ पे 13 सिक्स जा 78, 156 से 78 गया 78, 114 से 78 गया 36, ये 5 मल्टीप्लाई हुआ 180। स्पीड बढ़ाओ, इतना टाइम बिल्कुल भी नहीं था इस सवाल के लिए, गंदा है। बिल्कुल बिल्कुल ऐड होगा, थोड़ा ज्यादा टाइम ले रहे हो यार, इतना ज्यादा टाइम नहीं लेना चाहिए। कुछ मेरे प्रॉब्लम है क्या? 642, यहाँ पे आपके पास कितना है 1245, तो लिख लेते ना कितना टाइम लगता है। प्लस ये था, अच्छा गंदा है क्या, ये 1087 है? हाँ सर, उसी का 3 टाइम्स, उसका 3 टाइम्स करने के लिए आपको 108 का 3 गुना पहले करना है। 108 का 3 टाइम्स कितना होता है 324, और उसमें एक जीरो लगा देते हैं 3240। फिर 7 इंटू थ्री ट्वेंटी वन, 3240 में 21 जुड़ते ही 3261, ये पूरा आपको विजिबल रहना चाहिए 3261। और माइनस आप कितना करना है, थोड़ा प्लस माइनस का सीन रहेगा तो देखो कितना टाइम लग जा रहा है, सिर्फ प्लस माइनस के सीन में इतना ज्यादा टाइम लग जाएगा आपको, इंटू डिवीजन में काम बन जाएगा। ये आपके पास 351 है और इसका 11 टाइम्स, किसी 351 का 11 टाइम्स कैसे करूंगा, 351 का 10 टाइम्स 3510 और 1 टाइम्स 351, अगर मैं ऐड करूंगा तो ये आपके पास आ जाएगा 3861, 3861। अब जब मैं इन दोनों को ऐड करके माइनस करूं या जैसे भी करूं तो मैं आपको सबसे पहले एक खूबसूरत सा चीज दिखाना चाहता हूं। क्या आप लोगों को ये चीज विजिबल हुआ? बहुत हद तक विजिबल होना चाहिए। 61 और 61, तो पहले इन दोनों का काम खत्म करो। अगर मैं 3861 से 3261 माइनस करता तो 6161 जाते और ये सिर्फ और सिर्फ 600 बचता, और वो भी किसमें, माइनस में, क्योंकि माइनस के साथ नंबर बड़ा है। अब बस आपको 1245 से आपको 600 माइनस करने हैं, तो 1245 से 600 माइनस करेंगे तो 645 मेरे कुछ आ रहे हैं, कुछ गड़बड़ किया क्या मैंने, क्या हो गया, ये सही है ना, यही आ रहा है, यही आ रहा है। तो आप अप्रोक्सीमेट जा सकते हो 642 के साथ।
ठीक है, तो यहाँ पे फिर से जितने लोग गए होंगे यूनिट डिजिट के साथ, शायद वो लोग धोखा खा गए होंगे, आपको तो मिला ही नहीं होगा। ठीक है, यहाँ पे आप अपना आंसर नहीं बना, इसीलिए अप्रॉक्सीमेशन में थोड़ा यूनिट डिजिट का इस्तेमाल कम ही किया कीजिए। मैंने आपको बार बार कहा है, देखो 645 को अप्रॉक्सीमेटली हम 642 ले सकते हैं ना, तो ये थोड़े थोड़े धोखा खाने वाले चीज अप्रॉक्सीमेट, सिंप्लीफिकेशन में कभी धोखा नहीं खाएँगे, पक्का वादा है मेरा। ठीक है, सवाल में कुछ तगड़ा वाला चीज नहीं है, परसेंट के साथ डबल जीरो काटूं, यहाँ 18 रहेगा। सर क्यों? क्योंकि इसको मैं 1800 मान सकता हूं, परसेंट के साथ डबल जीरो कैंसिल हो गया। यहाँ पे 75% यानी कि ये थ्री बाई फोर है, किसका? क्लियरली 480 का। ये हो गया यहाँ पे 120, 120 का 3 गुना 360 में 90 जुड़ेगा 450, 18 आके डिवाइड होगा, 18 में काटोगे तो दो बार 36, 5 25, तो x का वैल्यू जो है वो 25 आ गया आपका। ऑप्शन नंबर डी इस सवाल का बिल्कुल सही जवाब है। तो करना कुछ भी नहीं है, ठीक है, करना कुछ भी नहीं है। 25, तो जो सवाल इजी है मैं वो नहीं करने दूँगा आपको। जैसे कि 16 का स्क्वायर 256 होता है, प्लस ये 220% 20 का है ना, तो आप इसको 1/5 कर दो, मतलब 20% ऑफ 220, तो 220 का 1/5। जब मैंने किया तो ये 44 आया, 256 और 44 300 आ गया। ऑप्शन नंबर ई इस सवाल का सही उत्तर है। ये करो, मेरे पास एडवांटेज रहता है, मैं उसी लाइन को बिना लिखे उसके ही साथ चला जाता हूं। आपके पास वो एडवांटेज बहुत बड़ा डिसएडवांटेज में कन्वर्ट हो जाता है, फिर भी आप इतने जल्दी कर रहे हो, काबिले तारीफ, सही में दिल से जबरदस्त। 25 क्या है इसका सवाल? 25 25 25 बोल रहे हो। सबसे पहले तो सेम कंडीशन, परसेंट को हटाओ मत, परसेंट हटेगा तो बहुत गंदा हो जाएगा। सबसे पहले यहाँ पे देखो 1200 है ना, सॉरी हाँ 1200 है, तो परसेंट तो इस डबल जीरो के साथ चला जाएगा। 50% आधा है, 360 का आधा कितना होता है 180। ये 240% ऑफ 50 है, तो आप 50% ऑफ 240 कह सकते हो। 50% मतलब आधा ऑफ 240 कितना होता है 120, 180 और 120 जुड़ा तो 300, और 300 में ये 12 आके डिवाइड हुआ तो ये कितने के बराबर आ गया 25। अरे कुछ ही देर पहले वही सवाल ऐसा टाइप का हमने किया था, तो option number A 25 is the absolutely correct answer. ये कुछ करो जी, बिल्कुल अविनाश मिश्रा जी बिल्कुल करवाएँगे।
ऑलरेडी चैनल पे हैं बहुत से वीडियोस उस रिगार्डिंग, अपडेटेड वीडियो भी लाएंगे। यहाँ भी 25, अच्छा ये प्रीवियस सवाल का होगा सूरज कुमार जी का, क्योंकि यहाँ तो 25 ऑप्शन नहीं है। बी स्वागत मंडल जी बोल रहे हैं, बाकी लोग भी सब कुछ अटैक कर चुके हैं 48 पे, बी पे। देखते हैं क्या ये सवाल का सही जवाब है। सबसे पहले ये मेरे पास 136 है, ये मेरे पास 4 है। जब मैं 4 से कैंसिल करूंगा, 4 तिया 12, 16, यहाँ पे 4, ये 34 आ गया। मेरे पास यही एडवांटेज है जो आपके पास नहीं है, फॉर योर काइंड इंफॉर्मेशन। ये 234 है और ये 6 है, 6 से जब मैं कैंसिल करूंगा तो बेटा देखो कुछ ज्यादा 18 तक मत जाओ यार, 240 होता तो 40 बार होता, 6 का 40 गुना 240 होता, लेकिन ये 240 से 6 कम है, मतलब 40 बार नहीं, उससे एक बार कम, यानी कि 39 टाइम्स है। 34 प्लस 39 अगर आप करोगे तो 60 और ये 13 73 आ गया, और ये x इंटू सेवेंटी थ्री है, और यहाँ पे ये आपके पास 3504 है। ये जा रहा है, सही में जा रहा है, कुछ गड़बड़ तो नहीं किया? एक बार और चेक करना। 4 4 यहाँ पे 4 तिया 12 16 4 बिल्कुल सही है। और अगर मैं 6 से कैंसिल करूं तो 6 तिया इस बार जाना पड़ेगा, तिया करके 18 54 9 सब कुछ परफेक्ट है। 30 60 73 73 से अगर जाएगा <clears throat> तो कितने बार जाएगा? अगर मैं कहूं तो 70 से 5 टाइम्स तो कभी नहीं जाएगा, क्योंकि 5 टाइम्स जाएगा तो 350 को क्रॉस कर जाएगा। तो यहां पे मैं कह सकता हूं कि यहां पे 4 बार जाएगा, और अगर परफेक्टली जा रहा है तो 3 है, 4 करने के लिए 8 48। ये क्या दो दो बार 48 है? 48 इस सवाल का जवाब है क्या? 48 इस सवाल का जवाब होना ही चाहिए, क्योंकि अगर आप देखोगे तो बच्चे बहुत भी बोल रहे हैं कि सर 50 के 50 गुना के आसपास है, क्योंकि 70 का 50 गुना 350 है ना, उसके आसपास और थोड़ा कम होना चाहिए। तो 48 के साथ आप ब्लाइंड गेस जा सकते हो, नहीं तो पूरा डिवाइड करके चेक कर सकते हो, मुझे उसमें कोई दिलचस्पी ज्यादा है नहीं। तो चाहे बी को मार्क किया हो या आपने डी को मार्क किया हो, यहाँ पे आइदर और लग जाएगा। बोलो हाँ या ना। आइदर बी और D is the absolutely correct answer for this question. चलो आगे, एक्यूरेट 48, हाँ जा रहा होगा। सी एंड डी, अच्छा वो चीज वो सेंस पे बोल रहे थे, अच्छा समझे। 151 तनीषा, अक्षिता, अंशिका, बढ़िया बढ़िया नाम है यार सभी, सही में सिमिलर हो जाते हैं पूरा पूरा, ठीक है, सिलोइज्म की तरह लगता है कभी कभार। चलो तो ये 15% है किसका, 640 का। आपकी मर्जी आप इसको क्या करोगे, मुझे उससे कोई मतलब है नहीं। आप अगर 15% को 3/20 करते हो उसमें मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, 10% निकाल के 5% जोड़ते हो मुझे उससे प्रॉब्लम नहीं। नंबर क्या है उसके ऊपर डिपेंड करता है। नंबर 640 है तो 15% में 10% और 5% जोड़ना प्रीफर करूंगा। 640 का 10% 64 होता है, 5% 32 होता है, 64 और 32 जब जुड़ेगा तो 96 बन जाएगा। प्लस अगर मैं 20% की बात करूं तो ये 1/5 होता है किसका, 275 का, 5 का यहां पे कैंसिल करूं 55 होता है, तो 96 प्लस 55 90 और 50 जब आपस में जुड़ेंगे 140 और 6 5 11, 140 और 11 151, तो कुछ था नहीं तगड़ा इस सवाल में बिल्कुल भी, ठीक है, कुछ भी तगड़ा नहीं था इस सवाल में। ये भी और गंदा है। अगर मैं माइनस करूं तो कितना हो जाएगा, अगर मैं देखूं तो ये 5 4 3 7, ये गंदा को पकड़ लिया, मैं इसको बिल्कुल नहीं करूंगा, ये आपका काम है, आप आंसर दो, मैं और आगे चलो। बहुत ही गंदा यार, हम्म, ऑप्शन देके ही बुरा नहीं लग रहा। अरे God bless you Avinash Mishra ji, God bless you बेटा। 1091, 1091 सभी लोग बोल रहे हैं, 1091 होगा इसका आंसर। चलते हैं आगे, नहीं चलेंगे, नहीं चलेंगे, नहीं। क्या मैं कह सकता हूं this is 5436? Yes sir. क्या मैं कह सकता हूं this is four five four three seven and this is 4856? Minus करो, 7 से 1 गया, सॉरी 7 से 6 गया 1, 13 से 8 गया ये हो गया 5, और यहाँ पे अगर मैं बात करूं 53 से ये 48 गया तो ये 5, क्या ये 551 है? मुझे भी डर लग रहा है थोड़ा। ये आरएचएस में जाके माइनस होगा, किससे? 88 इंटू 19 से। बहुत गंदा नंबर है यार। 88 इंटू 19 के लिए मैं क्या टेक्निक लगा सकता हूं? मैं ये टेक्निक लगा सकता हूं, 88 का 20 टाइम्स कर दूंगा जो कि होगा 176 और 0, और उसमें से 88 माइनस कर दूंगा, ये भी गंदा है। अगर इसमें से 60 80 माइनस करता तो मेरे पास कितना बचना चाहती है, चाहिए? 1680 बचना चाहिए, लेकिन और 8 कम हो जाएगा तो ये मेरे पास 1672 बचेगा। और अगर मैं 1672 से इस 551 को माइनस करूंगा तो मेरे पास ये वैल्यू कितना आ जाएगा? मेरे पास तो बहुत गंदा आ रहा है यार, 2, मेरे पास तो कुछ ऐसे ऐसे नंबर्स आ रहे हैं। क्या गड़बड़ किया मैंने आपको बताओ? 581, 581, 7 से 6 गया 1, 13 से 5 गया 8। Wow, thank you so much, God bless you all. तो ये गया आपके पास, फिर ये हो गया 81। अब अगर मैं इसको, ये बहुत गंदा था यार, 1, 17 से 8 गया, ये हो गया आपके पास 9, और ये 15 से 5 गया, ये 10। क्या ये सही उत्तर है? क्या ये सही उत्तर है? है तो ऑप्शन में आप चेक कर लो, बताओ यार कुछ भी। यस, हाँ जी। अगर ये पेपर में आता मैं नहीं करता, मैं आगे बढ़ जाता इसको मार्क फॉर रिव्यू करके। ये बहुत, मतलब यहीं से आर छूट गया, बहुत बुरा होता। अभी इधर आ जाओ, ज्यादा देर टिको ना उस सवाल में। ज्यादातर ये चैनल पे जो वीडियोस है Arithmetic का आप इस्तेमाल कर सकते हो एसएससी के प्रिपरेशन के लिए, लेकिन the banking is, the channel is mostly oriented towards banking examination preparation. Okay, तो चलो, तो 40 यहाँ पे बहुत से आंसर लाने लगे हैं। क्या मैं देख सकता हूँ 10% है? हाँ सर। किसका? 600 का। 600 का 10% बच्चा बच्चा जानता है कितना होता है। 600 का 10% तो 60 होता है, ये जाएगा, हाँ 60। और यहाँ पे डिवाइड है अपने पास 15, 60 बटे 15 ये कितना हो गया 4, ये प्लस हो जाएगा। कौन सा? ये वाला चीज। अब देखो ये 12% है किसका? 200 का, तो परसेंट के साथ दो जीरो कैंसिल हुए, 12 दूनी कितना हो गया 24, 24 आके इधर प्लस हो जाएगा। तो 24 जब आके यहाँ पे प्लस होगा, क्या हो रहा है मेरे साथ, कुछ छूटा क्या? 10% 600 का 60, 60 बटे में 15 4, ये 12%, ओहो 300, 300, 300, 12% 300 का, सॉरी। तो डबल जीरो डबल जीरो कैंसिल हो गया, बारह तिया ये कितना हो गया 36, 36 जब आके ऐड होगा तो वही मैं सोचूं ऑप्शन क्यों नहीं मिल रहा, ये कितना हो गया आपके पास 40। ऑप्शन नंबर ई इस सवाल का बिल्कुल सही उत्तर है। चलो अब मैं ध्यान दे के करूंगा, ध्यान केंद्रित करके जब मैं करने गया तो ये 1245 हुआ, ये बटे में 5 हुआ, ये 2 में गया, ये 4 में गया, और यहाँ पे अगर मैं बात करूं ये 9 में गया, और अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आपके पास है 238 और माइनस में आपके पास है 7 का स्क्वायर यानी कि 49। 249 से 49 गया 200, 200 और 238, क्या ये आपका 438 आ रहा है? मेरा तो आ रहा है, आपका पता नहीं। वेरी गुड ममता पानंदी जी, ए सभी लोग बोल रहे हैं, स्वागत है जी। अंशिका, सरोज, मेघा, अजय, बहुत बढ़िया। 438 सवाल में करने लायक कुछ था नहीं, कुछ है तो करो, बहुत सही है। आप लोगों का स्पीड काबिल तारीफ है, जेन्युइनली बोल रहा हूं दिल से। हालांकि मैं बहुत मजाक करता हूं लेकिन इस बार मैं मजाक नहीं कर रहा, ठीक है, इस सेंस में मैं सीरियस हूं बहुत ही ज्यादा। 20 आंसर आ रहे हैं सभी के, तो देखते हैं क्या 20 इस सवाल का सही उत्तर है। सवाल का सही उत्तर है या नहीं जानने के लिए सबसे पहले आप आरएचएस से शुरुआत करो। क्यों? क्योंकि एलएचएस में क्वेश्चन मार्क है और वो जो माइनस वाला चीज है ना वो सीधा आ जाएगा राइट हैंड साइड पे प्लस बन जाएगा। तो पहले तो राइट हैंड साइड चीज का काम खत्म करो। ये 50% है, 32 का, 32 का 50% आधा यानी कि 16 प्लस यहाँ पे 37.5% आपके जानकारी के लिए बता दें 37.5% थ्री बाई एट, अगर ये नहीं पता खत्म कहानी। किसका निकालना है? 1024 का निकालना है। 8 में एक बार 8, ये हो गया आपके पास 22, 8 दूनी कितना हो गया 16, अब ये हो गया आपके पास कितना 64, ये हो गया 28, 128 का 3 गुना 384, 384 जब आके ऐड होगा तो ये बन जाएगा 400, और ये जो 400 होगा ना ये किसी एक नंबर के स्क्वायर के साथ बराबर है, तो वो नंबर कौन है जिसका स्क्वायर 400 होता है? 20 होता है वो नंबर, ऑप्शन नंबर बी। जितने लोगों ने कहा हैट्स ऑफ कीप it up गजब, बहुत जबरदस्त। सवाल को देखो जल्दी से। <laughs> चलो इतना भी कुछ भयंकर है नहीं, ध्यान देना है और नंबर्स को पिक करना है अच्छे से। Numbers picking skill is must. Ajay Joshi ji बोल रहे हैं तेरह, देखते हैं क्या तेरह इस सवाल का सही उत्तर है। आशु, अंशिका, गौरव, आशु, तनीषा, कोमल, आशु, किरणजीत, सभी लोगों का तेरह आ रहा है। वेरी गुड। सबसे पहले मैंने देखा, क्या देखा सर आपने? मैंने देखा कि ये चालीस परसेंट मांगा जा रहा है एक सौ साठ का, ना मैं टू बाई फाइव में इंटरेस्टेड हूं, ना मैं परसेंटेज के दो जीरो कैंसिल में इंटरेस्टेड हूं। एक सौ साठ का दस परसेंट में इंटरेस्टेड हूं सोलह, तो चालीस परसेंट उसका चार गुना होगा सोलह चौके चौसठ। ये मैं पहला चीज जो था उसमें इंटरेस्टेड। प्लस सर ये प्लस कहां से लाए? आरएचएस में जो दोनों नेगेटिव वाले चीजें हैं ना वो एलएचएस में आके प्लस ही होंगे, क्योंकि आरएचएस में मुझे सिर्फ रखना है क्वेश्चन मार्क के स्क्वायर को। बात यहां पे कही जा रही है कि तीन सौ बीस परसेंट साढ़े बारह का, लेकिन हम ऐसा नहीं लेंगे, हम इसको साढ़े बारह परसेंट लेंगे तीन सौ बीस का। इससे फायदा क्या होगा, तीन सौ बीस का साढ़े बारह परसेंट जब आप निकालोगे तो ये वन बाई एट बन जाएगा और ये खूबसूरत सा आपके सामने चालीस निकल के आ जाएगा और ये चालीस इधर आके प्लस हो जाएगा। प्लस यहाँ ये तो बड़ा खूबसूरत है पचास परसेंट, पचास परसेंट मतलब आधा किसका, एक सौ तीस का। एक सौ तीस का आधा कितना होता है सिक्सटी फाइव। जब मैं ऐड किया तो सिक्सटी, फोर्टी, हंड्रेड, सिक्सटी और ये पांच चार नौ, तो वन सिक्सटी नाइन और ये है किसी एक्स के स्क्वायर के बराबर। तो वो नंबर कितना होगा जिसका स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन होता है, वो नंबर तेरह होगा। तो option number C is the absolutely correct answer for this question. Option बहुत ही ज्यादा वाइडली वेरी कर रहे हैं यार, ऐसा मजा नहीं आएगा। ऑप्शन थोड़े क्लोज रहेंगे तभी ना मजा आएगा। ये क्या है, चलो करो जो भी है। God bless you Ayush Saxena ji. नहीं, ऑफिशियल एग्जाम डेट्स नहीं आए, जल्दी आ जाएगा। हेलो धीमन मित्रा जी, स्वागत है आपका सेशन पे। थोड़े ज्यादा टाइम नहीं ले रहे हैं आप लोग। वन फिफ्टी सत्य प्रमोद जी बोल रहे हैं, देखते हैं। Screwed YouTuber, hello sir, hello. चलो तो पैंतालीस सेकंड में एक आंसर आया है डेढ़ सौ का, बस देखना है वो सही था या नहीं। अगर सही था तो आइडियल टाइम है फोर्टी फाइव सेकंड्स मान सकते हैं। ओम प्रकाश जी भी बोल रहे हैं डेढ़ सौ, बाकी के आंसर अभी तक नहीं आए हैं। अब थोड़ा दूर जाएंगे तो थोड़े ऐसे खिंचाव सवाल आएंगे ही ना, तो डरना तो है नहीं अपने को, अपने को तो अटैक करना है। जब अपने अटैक करने के लिए हम लोग गए तो ये आपके पास क्या दिखा, ये आपके पास बयालीस परसेंट दिखना चाहिए नौ सौ पचास का।
सिंपल सा फंडा आप कह सकते हो, परसेंट के साथ एक जीरो तो गया, पांच में एक नंबर को काटो उन्नीस बार, दो में एक नंबर को काटो इक्कीस, इक्कीस और बीस का मल्टीप्लीकेशन, इक्कीस और उन्नीस का मल्टीप्लीकेशन बड़ा खूबसूरत है। बीच में कौन नंबर बैठा है बीस, उसका स्क्वायर से एक कम करना है तो चार सौ से एक कम थ्री नाइनटी नाइन, ये वर्बली आ सकता है अगर आप ट्राई करें तो। यहां पे नाइन और ये वन, अच्छा गेम हुआ है आप लोगों के साथ, देख लो क्या हुआ है गेम पता है। ये एक सौ इक्कीस जो है ये ग्यारह का मल्टीपल में है और यहां पे आप अगर इस नंबर को देखेंगे तो इस चीज को मैं अप्रोक्सीमेटली nine point zero nine percent दे सकता हूं। सर ऐसा क्यों? क्योंकि nine point zero nine percent one by eleven होगा और जब मैं इसको वन बाई इलेवन सब्सटीट्यूट करूंगा तभी जाके मुझे एक खूबसूरत सा वैल्यू मिलेगा, कितना, ग्यारह का। और यही खूबसूरत ग्यारह के वैल्यू की मुझे तलाश थी क्योंकि थ्री नाइनटी नाइन में ग्यारह जुड़ते ही वैल्यू जो है वो चार सौ दस में तब्दील हो जाएगा। आगे आपके पास तेरह है और ये मल्टीप्लाई जो करना है यहां पे आपके पास कितना है एट जीरो एट जीरो का एटी से डिवीजन, एटी से डिवाइड करूंगा तो बड़ा सिंपल है, एक बार जाएगा फिर जीरो बार जाएगा फिर एक बार जाएगा, एक सौ एक, एक सौ एक से जब इक्यासी जाएगा तो ये वैल्यू कितना हो जाएगा ट्वेंटी। अब यहां पे थर्टीन है और उसका मल्टीप्लीकेशन ट्वेंटी के साथ तो ये वैल्यू टू हंड्रेड एंड सिक्सटी आ जाएगा। अब फोर हंड्रेड टेन से जब टू हंड्रेड एंड सिक्सटी आप माइनस करोगे तो वैल्यू आपके पास कितना बच जाएगा वन हंड्रेड एंड फिफ्टी। तो ऑप्शन नंबर डी जितने लोग बोले थे, hats off, keep it up गजब, one fifty is the absolutely correct answer for question. ठीक है, तो एक एक तगड़ा सवाल बीच में आपके आ जा रहे हैं, तो चलो आगे कुछ क्वेश्चंस लीव कर देने चाहिए। हाँ बात तो सही, लेकिन ऐसा क्वेश्चन नहीं आएगा, आप लोग कर सकते हो। हेलो गोलू मोलू सर, अरे हेलो, मम्मी बन गई आप तो। चलो मुझे अचानक से लगा मम्मी आ गई लाइव सेशन में, देखना पड़ेगा मम्मी का अकाउंट ये नहीं है तो। चलो सेवेंटी फाइव क्षितिज, ममता, तनीषा, बाकी लोगों को कोई फर्क नहीं पड़ रहा, कोई गोलू हो, कोई मोलू हो, कोई मम्मी हो, पचहत्तर पढ़ाने आया है पढ़ा के जा भैया, ठीक है, ये सब बातें बाद में। अगर सेवेंटी फाइव इस सवाल का सही उत्तर है तो देखते हैं कैसे आया होगा। क्या ये कह सकता हूं ट्वेंटी टू और ये ट्वेंटी वन है, ट्वेंटी वन और ट्वेंटी टू जब भी कोई कंसेक्यूटिव नंबर्स के मल्टीप्लिकेशन किए जाते हैं तो छोटे नंबर का स्क्वायर में छोटा नंबर को फिर से जोड़ के आप पा सकते हो, यानी कि इक्कीस का स्क्वायर चार सौ इक्यालीस में फिर इक्कीस जोड़ के चार सौ बासठ ही आ जाएगा। या तो आप ऐसे कर सकते हो, नहीं तो बाईस का बीस गुना कर सकते हो चार सौ बीस और सॉरी चार सौ चालीस और उसमें फिर बाईस जोड़ सकते हो, आपकी मर्जी, कंप्लीट योर कॉल। चार सौ बासठ तक तो पहुंचना पड़ेगा। मैंने कहा ये कितना है थर्टी थ्री और ये कितना है आपके पास फोर्टीन, बहुत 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 गंदा है। तो चौदह का तीन गुना कितना होगा, फोर्टीन का थ्री टाइम्स होता है फोर्टी टू, तो ये फोर ट्वेंटी और उसमें और 42, 420 और 42 अगर मैं करूंगा तो ये कितना आ जाएगा 462। मुझे कुछ गड़बड़ लग रहा है, दो दो बार 462 आ रहे हैं कुछ। माइनस का यहाँ पे है 308 और ये माइनस डिवाइड होगा 80 के साथ। चलो आगे बढ़ते हैं, अटैक करते हैं, देखते हैं क्या हो रहा है। चार सौ बासठ, चार सौ बासठ जब ऐड होंगे तो ये कितना बन जाएगा 912 बारह चौबीस, 924 से 308 माइनस करने हैं, 24 से अगर मैं 8 को माइनस करूंगा तो ये कितना बन जाएगा 16, 9 से 3 को माइनस करूंगा तो ये कितना बन जाएगा, यहां पे ये मेरे पास डिवाइडेड बाई है 80। क्या आपको भी कुछ गड़बड़ लगा क्या सिर्फ मुझे ही गड़बड़ लग रहे हैं? क्या आपको कुछ गड़बड़ लगा या मुझे ही गड़बड़ लग रहे हैं? अगर ये सवाल बिल्कुल परफेक्ट है और एग्जामिनेशन में वाकई में आया है तो यहाँ पे एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, सेवन पॉइंट समथिंग, तो सेवन पॉइंट समथिंग के साथ मैं एट के साथ जा सकता हूं, तो 8 इस सवाल का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ई। ठीक है, सही जा रहे हैं, सब कुछ सही है, तो यही है आपका। तो 8 यहाँ पे हो गया अप्रोक्सीमेशन। देखा, ये छोटे छोटे चीज अप्रोक्सीमेशन को काफी खास बनाते हैं यार। सवाल अपने जगह बिल्कुल सही है, वो मांग रहा है 8 क्योंकि उसको चाहिए approximate value, what approximate value will come in place of question mark. तो सवाल का सही जवाब 8 हो गया। आप बढ़ो आगे। एक्यूरेट 7.7, अच्छा I thought मेरा गलत हुआ, सब 75 में गए। अच्छा हाँ, 7 पॉइंट समथिंग, हाँ वैसे गए होंगे। जल्दी से इसको करो। अच्छा लगा, आप लोग थक नहीं रहे, बहुत बढ़िया यार, यही होता है तैयारी, थको मत। जब सामने वाला नहीं थकता आप क्यों थकोगे? यही होते हैं असली मायने में मैराथन, बोलो हाँ या ना। यही होते मैराथन। कल 2 घंटे का, आज भी चला जा रहा है 1.5 घंटे से। 75 यहाँ पे, 75 कहां से, वो प्रीवियस का आ गया होगा सपोज, डिवीजन में गलत हुआ। 3 1 1 4, थोड़े आपसे अच्छे अच्छे क्वेश्चंस नहीं आ रहे हैं शायद। इसको रखे रहो बेटा, इसको मल्टीप्लाई करने का जरूरत भी मत करना, बस रखे रहना। 78 रखे रहना, ओके सर। और यहाँ पे इसको 1152 रखे रहना और इसको यहाँ पे 24 रखे रहना। कैंसिल करोगे तो 8 में कैंसिल करो, 3 बार जाएगा। 8 में इसको डायरेक्ट उड़ाने की कोशिश करो, 8 एक बार, 35 8 4 बार, फिर 4 बार 144 बार जाएगा। किसको कैंसिल करें, किसको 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 कैंसिल करें? इसको अगर मैं कैंसिल करूंगा तो मुझे मिलेगा 4 और ये हो जाएगा 8 48, हाँ वो सही रहेगा। अगर मैं इसको कैंसिल करता हूं तो ये मेरे पास 48 आ जाएगा। सर ये सही क्यों रहेगा? अब इस चीज को मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि यहां पे आप कुछ कर सकते हो, जैसे कि 78 48 डिजिट एंडिंग बराबर है तो इनके बीच में गैप 30 का है, तो इसमें आप प्लस का 15 कर सकते हो। यानी कि अगर आप 63 को अपना बेस मानो तो 63 प्लस 15 और 63 माइनस 15 के साथ जा सकते हो, काफी गंदा हो जाएगा। चलो तो 78 इंटू 48 हम कर ही लेते हैं। कैसे? 78 का अगर मैं आपको 50 टाइम्स करने के लिए कहूंगा तो आप मुझे क्या कहोगे? 50 टाइम्स सर होगा आपका 3900, और मुझे तो 50 टाइम्स चाहिए नहीं, मुझे 48 टाइम्स चाहिए, तो दो बार कम। 78 का डबल कितना होता है? 156, मुझे इससे कम कर देना है, तो यहां से बच जाएगा 44, ये 38 और यहां पे हो जाएगा 37। क्या ये चीज एक बार बता दो, सब कुछ परफेक्ट है? 3744 के बाद यहां पे 72% ऑफ, 72% ऑफ 875, वाओ। तो यहां पे मैं 72% को अब अपने 4% के कैटेगरी में लेना चाहता हूं। 4% होता है 1/25, 72 जो होता है वो 4 का कितने गुना में आता है? 18 गुना में आता है, तो ये 18/25 हो गया। और 18/25 आते ही यहां पे मैं कह सकता हूं कि 25 को यहां पे कैंसिल करूंगा, 25 3 जा 75, तो 75 के बाद 125 बचा, तो ये 35 बार। ये इजी है, जैसे कि 18 का 3 गुना अगर आप करोगे तो 540, 18 का 5 गुना करोगे 90, 540, 90, 630, 630 आके यहां से माइनस होगा, माइनस होते ही यहां पे 44 से 30 गया तो 14 रहा, 37 से 6 गया तो 31 रहा। बिल्कुल सही जवाब। ये लेंदी था, this was time consuming, this was time consuming, but still you have answered it in under 40 seconds. Hats off, keep it up, गजब, बहुत ही जबरदस्त, क्योंकि ये पूरा बेकार बेकार का कैलकुलेशन ही इन्वॉल्व करा था, इसमें कुछ नया नहीं था, बस बेकार वाले चीजें थे। ठीक है, 87.5%, हाँ वो कर सकते हो अगर आप इसको ये करना चाहते हो कि सर दिस इज एट सेवन, 87.5 ना, I want to treat it as 87.5%, तो इसके लिए आपको दो चीज का ध्यान रखना है। यहां से अगर आपने एक डेसिमल चीज को हटाया तो इसको 720 बनाना होगा, तो 720 का आप 87.5% भी निकाल सकते थे, एंड 87.5% इज 7/8, और 720 का जब आप 7/8 निकालोगे, 8 यहां पे कैंसिल होगा 9 बार, तो 90 का 7 गुना 630, you will be getting the same value. Is it clear? Perfect. Next सवाल, नेक्स्ट सवाल आपके सामने, ये नहीं करूंगा, ये आपके लिए होमवर्क है, ये बाद में आना, ये अभी स्क्रीनशॉट, इतना एडिशन अभी मैं नहीं कर सकता, आई एम नॉट इंटरेस्टेड, थक तो हम सभी चुके हैं। तो ये आपके लिए homework, take a screenshot of this, नहीं तो मैं बाद में फिर से डिस्प्ले करवा दूंगा, लेकिन थोड़ा आप लोग इसका स्क्रीनशॉट लीजिए और इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स पे ड्रॉप कीजिएगा। इतना बड़ा पेपर में नहीं आएगा, मैं करवाऊंगा क्यों, करना है तो ये करो। ठीक है सईद अनवर जी, सईद अनवर जी मैं उसका ख्याल रखूंगा। सर ये यूनिटरी मेथड से नहीं हो सकता, यूनिटरी मेथड 125 सी इस सवाल का सही जवाब है या नहीं, देखते हैं क्या है। सबसे पहले मैंने गया यहाँ पे देखा 12%, यहाँ पे कितने का है 625 का। सिंपल चीज जो हमने लास्ट क्वेश्चन में अप्रोच लगाया था, 4% कितने के बराबर होता है 1/25, याद रह गया, याद रह गया। 12 जो है वो 4 का कितना गुना है, 3 गुना, तो 1/25 का 3 गुना वैल्यू बियर करता होगा 3/25। 3/25 में मल्टीप्लीकेशन कितने का होगा 625 का, तो ये गया 25 बार, 25 दिया 75 आपके सामने कूद के आ गया। ये 20% की बात की जा रही है, यानी कि 1/5 किसका, किसी एक्स का। और यहाँ पे 25% बात की जाए, अरे 25% को मारो गोली, यहाँ पे ये 200 लिखा है, 25% का ये परसेंट 2 से जब कैंसिल होगा दो जीरो के साथ, तो 25 दुगना ये हो जाएगा आपके पास 50। 50 जब इधर आएगा तो माइनस होगा, 75 से 50 माइनस होगा तो ये 25 किसी एक नंबर के बटे के 5 से बराबर है, तो 5 जब मल्टीप्लाई होगा तो 25 इंटू पांच एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा 125। Option number C is the absolutely correct answer for this question. ठीक है, कर पाओगे? परसेंट गायब, कहां परसेंट गायब, कहां परसेंट गायब रे? चलो 125। क्लास कब तक है? जब तक है जान, जब तक है जान। अरे आशु मोहंत जी सीरियसली ना लिया जी। और कुछ ही क्वेश्चंस होंगे, 50 क्वेश्चन का वादा किया, 40 प्लस तो आप पार ही कर चुके होगे आंकड़ा। 989, 989, अरे ये प्लस माइनस का सीन है, ये मैं नहीं करूंगा, बट स्टिल अगर आप करना चाहते हो तो 1742 माइनस इसको 877, इसको एक बार ढंग से लिखिएगा, 1 2 5 5 2 7, ओ ये 141 है, मैंने सोई सोचा कि यूनिट डिजिट नहीं आ रहा, ये 1 है। 1 5 6, 6 से जब आपका 7 जाएगा तो आप मतलब 16 से 7 जाएगा, 16 से 7 जाएगा 9, तो आपने कैरी ले रखा है तो 4 बन जाएगा 3, 3 और 2 जुड़ेगा 5, 5 से 7 जाएगा तो नहीं जा सकता, 15 से 7 जाएगा तो 8 रहेगा, तो एक और आपने कैरी लिया है 6, 6 1 7, अरे सब में कैरी, 6 1 7, 7 से भी 8 नहीं जाएगा, 17 से 8 जाएगा 9, और उधर आपका कुछ रहेगा नहीं, तो 989 इस सवाल का बिल्कुल सही उत्तर है। तो सिर्फ प्लस माइनस का चीज था और कुछ भी नहीं। करने को तो मन कर रहा है, रुक सा गया लेकिन मैं, और बहुत ही कम क्वेश्चन है, 4-5 क्वेश्चन के बाद 50 क्वेश्चन हो ही जा रहे होंगे। चलो अरे हमेशा नहीं रखते यार, रेस्को स्टार्ट हुआ है तो मैंने आपको सिंप्लीफिकेशन करवाया, आज अप्रॉक्सीमेशन करवाया, कल संडे एक ब्रेक लूंगा, कल ऑफलाइन क्लासेस रहते हैं, उसके अगले दिन मंडे में मैं आप लोगों को करवाऊंगा क्वाड्रेटिक, और मंडे क्वाड्रेटिक के बाद ही हम चलेंगे कहाँ पे, missing number series, wrong number series. Hello sir ji, how are you? मैं बढ़िया विशाल जी, आप कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप तो बहुत ही जबरदस्त होंगे और आपकी लाइफ भी बहुत तरी, सही तरीके से चल रही होगी, ये मेरे भगवान से भी प्रार्थना है। सबसे पहले हमने देखा कि ये पचहत्तर परसेंट है, पचहत्तर परसेंट का मतलब ये हो गया आपके पास थ्री बाई फोर, सॉरी ये पचहत्तर परसेंट था ही नहीं, ये चौहत्तर परसेंट है, ये सेवेंटी फोर परसेंट है और ये एट फिफ्टी है। चलो तो सेवेंटी फोर परसेंट को ऐसे ही रखूंगा, टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। आठ सौ पचास, और जब मैं इसको जीरो जीरो काटा, पांच में काटा ये सत्रह बार, पांच में काटा दो बार, दो में काटा ये thirty seven, thirty seven into seventeen, बहुत ही गंदा आ रहा है यार, मैं क्या करूं? कुछ और कॉमन वॉमन लिया जा सकता है क्या, बचा जा सकता है? नहीं ना। तो थर्टी सेवन का टेन टाइम्स कितना हो गया, थ्री सेवेंटी। कुछ और तरीका करो यार, मैं मुझे अच्छा नहीं लगा, और कुछ तरीका, और कुछ तरीका, और कुछ तरीका। आठ सौ पचास गुना साढ़े आठ गुना कर दूंगा, मेरा मन कर रहा है मैं इसको साढ़े आठ गुना कर दूंगा। देखो कितना, कैसे साढ़े आठ गुना किया जाता है। सेवेंटी का एट टाइम्स कितना होता है, five sixty, four into eight thirty two, five sixty thirty two, five ninety two आपका आठ गुना हो चुका है। और आधा अगर मैं थर्टी सेवन का जोड़ दूं, इस मतलब सेवेंटी फोर का थर्टी सेवन जोड़ दूं तो ये नौ, नौ तीन बारह, छह सौ उनतीस। क्या ये वैल्यू सभी का आया है, सिक्स हंड्रेड एंड ट्वेंटी। ओ कॉमन है, वही मैं सोचूं कुछ कॉमन वॉमन है तो बताओ, आप लोगों ने बताया, thank you so much for this help, God bless you all again. तो यहां पे अगर मैं थर्टी सेवन और यहां पे अगर मैं थर्टी सेवन ले लूं तो थर्टी सेवन जाने के बाद यहां पे मेरे पास क्या रहा, यहां पे रहा दो परसेंट, किसका, आठ सौ पचास का। आठ सौ पचास का अगर एक परसेंट की बात करूं तो कितना आता है, एट पॉइंट फाइव। तो जो दो परसेंट आएगा वो एट पॉइंट फाइव का डबल यानी कि वो सेवनटीन आ जाएगा, प्लस यहां पे थर्टी सेवन जा चुका है तो यहां पे कुछ फायदा हुआ, हाँ नहीं, कुछ भी फायदा नहीं हुआ। सेवनटीन और ट्वेंटी सेवन ऐड करने से कितना होता है, सेवनटीन और ट्वेंटी सेवन ऐड होगा तो थर्टी, फोर्टी फोर, कुछ फायदा नहीं है। वहां तो मेरा आंसर निकला था, लेकिन दो दो बार मल्टीप्लीकेशन से बचे हो, चलो कोई नहीं, इसको कुछ और कर सकते हो, इसको और कुछ नहीं कर सकते। तो थर्टी सेवन का फोर टाइम्स करो, थर्टी सेवन का डबल कितना होता है सेवेंटी फोर, सेवेंटी फोर का डबल कितना होता है one hundred and forty eight, one four eight zero में और एक बार वन फोर्टी एट ऐड करोगे, आठ बारह, ये हो गया आपके पास छह। क्या ये वैल्यू आया है, सभी लोग एक बार मुझे बता दो। वन सिक्स टू एट जैसे करो यार, अब और एग्जॉस्ट हो चुके हैं यहाँ पे। फिर आपके पास जब एग्जॉस्ट हो रहे हैं तभी इतने गंदे गंदे सवाल, स्टार्टिंग में अच्छे अच्छे सवाल रख देने चाहिए। फोर्टी फाइव एक्स गया इधर, सेवन ट्वेंटी एट गया इधर, ट्वेंटी एट से ट्वेंटी एट गया डबल जीरो, सोलह से सात गया नौ सौ, पैंतालीस में कटा, क्या ये बीस आया, एक्स का वैल्यू ट्वेंटी। चलो वन सिक्स टू एट बिल्कुल सही है। वन फोर्टी एट इंटू इलेवन बोल रहे हैं, हाँ वो बात सही है। वो बात क्या है, एक ही बात है ना, हमने यहां जो किया आपने वही किया, जैसे भी करो एक ही चीज है। और कितने, अरे क्वेश्चन खत्म हो गए यार, आपके लिए होमवर्क था ये। <laughs> क्वेश्चन खत्म हो चुके हैं यार, आपके लिए होमवर्क था। पचास क्वेश्चन डन है।
ठीक है, बहुत बढ़िया आप लोगों का स्पीड रहा। और आपके लिए होमवर्क में कुछ नहीं है तो कमेंट कर दीजिएगा कि कैसा लगा आज का सेशन आप लोगों के लिए, ठीक है। तो 50 क्वेश्चन मैंने आपसे प्रैक्टिस करवा दिए, स्पीड काफी धीरे धीरे आपका इंप्रूव हो रहा होगा, ठीक है। सर होमवर्क वाला सवाल, अरे होमवर्क वाला, अच्छा वो वाला सवाल, वो वाला सवाल होमवर्क ले लो, ठीक है। एक सवाल हमने आज के सेशन में छोड़ रखा है, वो सभी लोग होमवर्क में मुझे कहेंगे आंसर, ठीक है। तो that's it for today. Thank you so much guys for being with me for such a long time. Love you all, tata bye bye, take care, God bless you. And request है आप सभी से, ये आप स्क्रीनशॉट ले लिए, जो भी आपको करना था ये आप लोग करोगे। और आप सभी से रिक्वेस्ट है एक छोटा सा चीज, क्या, एक तो आप लोगों को मैं स्कॉलरशिप टेस्ट का लिंक दे दूंगा, आप उसमें पार्टिसिपेट करोगे। अपार्ट फ्रॉम दिस, आज आपका 9 पीएम पे क्वांट का एक 20 मिनट्स का टेस्ट होगा, वहां पे भी आप अपना स्पीड को चेक करना। उसके बाद उसके लॉजिकल अप्रोचेस के साथ मैं आपको सॉल्व करके डिटेल एनालिसिस करवाऊंगा, ठीक है। PDF आपको टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगा और आज मैं आपको सॉल्यूशन के साथ दे दूंगा, मतलब आंसर किस के साथ, क्योंकि आंसर किस जितने जितने अवेलेबल रहेंगे मैं आपको देता रहूंगा, ठीक है। ठीक है, PDF टेलीग्राम पे मिल जाएगा। सर प्लीज सीएचएसएल के प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्यूशन, अच्छा देखते हैं, ठीक है, देखते हैं, थैंक यू सर। कब होगा आज का ये जो टेस्ट है, ये आपका मैं 9 बजे कंडक्ट करवाऊंगा, 20 मिनट का टेस्ट रहेगा और कल आपका 27 फेब पे होगा टेस्ट। सारे के सारे अपडेट्स मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप पे शेयर करता रहूंगा। और बहुत अच्छा लगा आप लोग इतने लोग आए, thank you so much for this love and support. और ऐसे ही चैनल को बढ़ाते रहिए आगे, दोस्तों के साथ ये वीडियोस लिंक को शेयर करते जाइए, जाते जाते सेशन को लाइक और शेयर करते जाइएगा, ये आप सभी से रिक्वेस्ट है, ठीक है। सर अनअकैडमी का टेस्ट बहुत कॉस्टली है, नहीं, this is a complete free test यार। The test which I am conducting at 9 p.m. that will be of completely free of cost, and the test which is going to happen tomorrow, the government examination scholarship test which will going to occur on February 27th, this is also completely free. And the, remember the enrollment code, you can use this code CD live to access it for free. Okay, thank you so much, God bless you all, love you all, tata bye bye, take care. और एक क्लास 9 पीएम पे आप सभी के साथ फिर से मुलाकात होने वाला है। So that's it for today, session को यहीं एंड करते हैं और आपके वैल्यूएबल कमेंट्स जरूर से दीजिएगा। वीकेंड है, पढ़ेंगे अच्छे से, ठीक है। Tata bye bye, take care, love you all.